में भी देख लिया होगा। तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं Waste Water Engineering के बारे में। ठीक, अब सबसे पहला पॉइंट ऑफ डिस्कशन ये है कि सर ये Waste Water Engineering होता क्या है और ये जो Waste Water Engineering है ये क्यों हम लोग कर रहे हैं और कैसे ये Waste Water Engineering आपका शुरू होता है। देखो यार, ये सारी प्रॉब्लम या वेस्ट वाटर जो आपका वाटर आपका वेस्ट हो रहा है या जो आपके पास वेस्ट वाटर है उसके ऊपर आपको इंजीनियरिंग करने की जरूरत पड़ रही है। अब उसके ऊपर इंजीनियरिंग करने की जरूरत क्यों पड़ रही है, why we are doing engineering on waste water. उसके लिए सबसे पहला सवाल ये होता है, सबसे पहला आपको ये चीज ध्यान में रखना है, ये वेस्ट वाटर जनरेट कहाँ से हुआ। ये वेस्ट वाटर आपका जनरेट तब हुआ, गुड मॉर्निंग ममता, ये वेस्ट वाटर आपका जनरेट तब हुआ जब आपने कम्युनिटी में वाटर को सप्लाई किया, उस वाटर को कम्युनिटी ने डिफरेंट पर्पस के लिए यूज किया। पर्पस कुछ भी हो सकता है, डोमेस्टिक पर्पस के लिए भी आपने वाटर को, अ, सप्लाई किया था, <clears throat> इंडस्ट्री के लिए आपने सप्लाई किया था, सही बात है कि नहीं, <clears throat> और भी पब्लिक यूज के लिए आपने सप्लाई किया था। तो बहुत सारी चीजों के लिए आपने बहुत सारे पर्पस को फुलफिल करने के लिए आपने वाटर को सप्लाई किया था। बोलो सही बात है कि नहीं। अब, अब ये जो वाटर को सप्लाई आपने किया था, वो वाटर को सप्लाई आपने कहाँ से लाके किया था? ये वाटर जो आपका आया था, ये वाटर आपका सोर्स से आया था, ये वाटर आपका सोर्स से आया था। सोर्स से आपने ये वाटर कम्युनिटी में सप्लाई किया, सोर्स से ये वाटर आपने कम्युनिटी में सप्लाई किया। कम्युनिटी में सप्लाई करने से पहले आपने इसको कुछ ट्रीटमेंट वगैरह प्रोवाइड किया, आपने इस सोर्स से वाटर जो लेके आए उसको ट्रीट किया ताकि जो भी हमारे नीड्स हैं, जो भी हमारे आप बोल सकते हैं कि रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको फुलफिल कर पाए, हमारे को बीमार ना करे। तो इस तरीके से हमने इसके ऊपर क्या किया, इसको हमने ट्रीट किया। अब ये वाला पोर्शन जैसे सोर्स से आप कम्युनिटी तक वाटर को पहुंचाते हो, ये इंटायर पोर्शन आपका आता है आपका रॉ वाटर इंजीनियरिंग में। ये इंटायर पोर्शन आता है आपके पास रॉ वाटर इंजीनियरिंग में, जहां पे आप लोग जो है रॉ वाटर को ट्रीट करके कम्युनिटी में सप्लाई करोगे। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब जैसे ही आपने कम्युनिटी में यूज हो गया पानी, जैसे ही आपने, जैसे ही आपने कम्युनिटी में पानी को सप्लाई कर दिया, उसी के बाद आपका जो है इमीडिएटली आपका जो वाटर है वो यूज हो गया। यूज होने के बाद वो वाटर क्या हो गया, वेस्ट हो गया। यूज होने के बाद वो वाटर क्या हो गया, वेस्ट हो गया। अब जैसे ही ये वाटर आपका वे-, जैसे ही ये वाटर आपका यूज हो गया, वेस्ट हो गया, उसके बाद आप लोग क्या करोगे, आप लोग उस वाटर को कलेक्ट करोगे, आप लोग उस वाटर को कलेक्ट करोगे थ्रू सीवर्स, सीवर्स के थ्रू आप लोग उस वाटर को कलेक्ट करोगे और फर्दर, फर्दर उस वाटर को आप लोग जो है ट्रीट करके सोर्स में वापस से डाल दोगे। फर्दर इस वाटर को आप लोग जो ट्रीट करके, ट्रीट करके जो है वापस से आप लोग सोर्स में डाल दोगे। अब ये जो नीचे वाला जो प्रोसेस है, आपने जो कम्युनिटी से वाटर को उठाया है और फर्दर फिर से सोर्स में डाला है, यहाँ पे इंटायर प्रोसेस जो आपके पास हो रहा है इसी को बोलते हैं हम लोग Waste Water Engineering, इसी को बोलते हैं हम लोग Waste Water Engineering. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब सवाल ये पैदा होता है कि सर ये जो आपका वेस्ट वाटर है, इस वेस्ट वाटर को हमने ट्रीट करके या इसके ऊपर इंजीनियरिंग करके इसको सोर्स में क्यों डाल रहे हैं हम लोग? क्योंकि वेस्ट वाटर की अगर मैं बात करूँ तो वेस्ट वाटर में बहुत सारे, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मेजर इंप्योरिटीज यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर होते हैं। अब ऑर्गेनिक मैटर होते हैं, अब ऑर्गेनिक मैटर होंगे तो होगा क्या? ऑर्गेनिक मैटर होंगे तो ऑब्वियस सी बात है इस वाटर में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बहुत ज्यादा होने की संभावना होती है, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर आपको यह बताएगा कि कितना माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है। तो आप बोल सकते हैं कि इस वाटर की क्वालिटी बहुत ज्यादा खराब हो सकती है क्योंकि आपने वापस से सोर्स में डालना है, और सोर्स में डालना है तो ऑब्वियस सी बात है अगर आप वापस से इतना पॉल्यूटेड वाटर सोर्स में डालोगे तो कहीं ना कहीं इस सोर्स को ये क्या करेगा, इस सोर्स को ये डिस्ट्रॉय कर देगा, इस सोर्स के क्वालिटी को खराब कर देगा और फर्दर आने वाली जनरेशन इस सोर्स को यूज नहीं कर पाएगी। तो इसीलिए हम लोग इसको जो है वाटर को ट्रीट करके थोड़ा सा इसके जो हार्मफुल इफेक्ट्स है इसको हम लोग कम करके इसको वापस से सोर्स में डाल देते हैं। और ये जो कम्युनिटी से आपने वाटर को उठाया है थ्रू सीवर्स, फिर उसके बाद सीवर, सीवरेज प्लांट में ले जाओगे, वहाँ पे जाके इसको हम लोग क्या करेंगे, उसको ट्रीट करेंगे, ट्रीट करके बाद फर्दर उसको सोर्स में फेंक देंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब जो भी आपका डिस्पोजल होता है वो डिस्पोजल आपके पास जो है आप लोग वा-, वा-, वापस से आप लोग सोर्स में भी कर सकते हो, वापस से आप लोग उस डिस्पोजल उसको लैंड में भी कर सकते हो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ये जो कम्युनिटी से आपने वाटर कलेक्ट करके वापस से सोर्स में डाला, that is your Waste Water Engineering. ये है आपका Waste Water Engineering. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो कहने का मतलब ये है कि जैसे ही आपका, जैसे ही आपका रॉ वाटर इंजीनियरिंग खत्म होता है, जैसे ही आपका रॉ वाटर इंजीनियरिंग खत्म होता है, इमीडिएटली उसी के बाद जैसे ही पानी आपका यूज हो गया, जैसे ही नलका आपका खुल गया, उसी टाइम ही आपका क्या हो गया, Waste Water Engineering शुरू हो गया है। उसी टाइम आपका Waste Water Engineering शुरू हो गया है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब इसको समझने के लिए अब देखो यार, जब हम बात करते हैं किसकी बेटा, जब हम बात करते हैं रॉ वाटर इंजीनियरिंग की, तो रॉ वाटर इंजीनियरिंग आपकी खत्म कहाँ पे होती है? रॉ वाटर इंजीनियरिंग आपकी तब खत्म होती है जब आप लोग कम्युनिटी में वाटर को क्या करते हो, डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो रॉ वाटर इंजीनियरिंग का लास्ट जो आपके पास प्रोसेस होता है वो क्या होता है, distribution system. Law, raw water engineering का लास्ट पोर्शन क्या होता है आपका, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? रॉ वाटर इंजीनियरिंग का लास्ट पोर्शन क्या होता है आपके पास, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जैसे ही आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, इमीडिएटली जैसे ही आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम खत्म होगा उसके बाद आप लोग जो है अलग से पाइप लगाओगे, आप लोग जो है अलग से पाइप लगाओगे इस वाटर को क्या करने के लिए, जो भी आपका यूज्ड वाटर है इसको कलेक्ट करने के लिए। जो वाटर को कलेक्ट करने के लिए आप लोग पाइप लगाओगे, वेस्ट वाटर को कलेक्ट करने के लिए, इसको बोला जाता है सीवर्स।
इसको बोला जाता है सीवर्स। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब फर्दर सीवर्स के बीच बीच में हम लोग मेन मैनहोल्स भी प्रोवाइड करते हैं लाइक दिस, ठीक है कि नहीं है? और फर्दर आगे जाके ये पाइप आपकी जुड़ जाती है, ये पाइप आपकी आगे जाके जुड़ जाती है आपके वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में या वेस्ट वाटर प्लांट में जाके जुड़ जाती है, ठीक है। This is your waste water plant. और वेस्ट वाटर को आप लोग ट्रीट करके आगे जो है आप लोग डिस्पोज कर देंगे, आगे जो है आप लोग डिस्पोज कर देंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो ये रहा आपका सीवर्स, ये आपका मैनहोल, ये आपका रहा, अ, water, waste water treatment plant, waste water plant, ठीक। और फर्दर एक और पाइप लगाया आपने और इसको क्या कर दिया, डिस्पोजल कर दिया। डिस्पोजल आप लोग लैंड पे भी कर सकते हो एंड डिस्पोजल आप लोग जो है वापस से वाटर रिसोर्सेज में भी डाल सकते हो। अब डिपेंड करेगा कि आपके, अ, सुटेबिलिटी के मुताबिक कि आपके नियर बाय कौन सा सुटेबल आपके पास जो प्रोसेस है वो ज्यादा सुटेबल रहेगा, लाइक दिस। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आपने, आपने ध्यान होगा कि यह पाइप टू से आप लोग लेकर आए थे और फर्दर आपने ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में इसको डाल दिया, ठीक है कि नहीं है? डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में आपने इसको डाल दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। यहाँ से यहाँ तक जो हमने बात करी ना, ये थी आपकी, ये थी आपकी, इससे पहले भी जो आपके प्रोसेस थे ना, इससे पहले भी आपका जो डिफरेंट प्रोसेस थे जो भी आपने किया है, ये आपकी आ गई रॉ वाटर इंजीनियरिंग में। तो रॉ वाटर इंजीनियरिंग का आपका लास्ट स्टेप होता है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब यहाँ से लेके फर्दर जो आगे में, यहाँ से लेके जो फर्दर आगे की अगर मैं बात करूँ तो ये आपके पास है Waste Water Engineering, ये आपका आता है Waste Water Engineering. बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये वेस्ट वाटर क्या है, बात समझ में आई? बोलो बात क्लियर है? तो ये Waste Water Engineering आपकी कहाँ से शुरू हुई, बात समझ में आई कि नहीं आई? अब देखो यार, अब इसमें हमने अगर हमने लास्ट क्लासेस की बात करें तो रॉ वाटर इंजीनियरिंग में हमने जो है लास्ट हमने जो ट्रीटमेंट पढ़ा था वो हमने पढ़ा था क्या, डिसइंफेक्शन। ठीक, डिसइंफेक्शन के बाद हम लोग उसको डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में डाल देंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब यहाँ पे हमारा सिर्फ एक ही पार्ट बचता है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और सीवर्स। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स और डिजाइन ऑफ सीवर्स हम लोग लास्ट में कवर करेंगे। आज हम लोग बात करेंगे वेस्ट वाटर के बारे में, वेस्ट वाटर के क्वालिटी के बारे में बात करेंगे और वेस्ट वाटर के कुछ फंडामेंटल टर्म्स के बारे में बात करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। बोलो बात समझ में आई? यहाँ, यहाँ तक सबको क्लियर हुई बात कि नहीं हुई? यहाँ तक सबको बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? बोलो यहाँ तक सबको बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? ठीक है, मैन होल है ये, ये मैन होल है, ये मैन होल है ये, ठीक है। सीवर्स के बीच बीच में हम लोग जो है इस टाइप के मैन होल्स प्रोवाइड करते हैं ताकि सीवर्स की सफाई हो सके प्रॉपर, ठीक है, ठीक।
दूसरी बात, बाकी जब हम लोग सीवर्स को डिजाइन करेंगे उस टाइम हम लोग डिटेल में देखेंगे कि मैनहोल्स का और क्या फंक्शन होता है, मैनहोल्स कहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, कितने डिस्टेंस पे के बाद आपको मैनहोल्स प्रोवाइड करना होता है, सीवर्स का कैरिंग कैपेसिटी कितना होता है, सीवर्स के शेप हम के बारे में बात करेंगे, ठीक है कि नहीं है। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में कौन-कौन से आप लोग पैटर्न्स फॉलो करते हो, ठीक है कि नहीं है, कौन-कौन से टाइप के पैटर्न्स आपके सूटेबल होते हैं, कहाँ पे क्या सूटेबल होगा, वो हम लोग बात करेंगे जब हम लोग सीवर्स और डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की बात करेंगे, ठीक है। क्लियर है बात? अभी इतना समझ लो कि ये आपका जो पूरा प्रोसेस है किस तरीके से, किस ऑर्डर में आपके पास ये चलता है, ये पूरा प्रोसेस किस ऑर्डर में आपके पास चलता है, उसके बारे में आपकी डिस्कशन है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब हम लोग बात करेंगे कुछ फंडामेंटल पैरामीटर्स के बारे में, कुछ फंडामेंटल टर्म्स के बारे में बात करेंगे जो बार-बार आपके रॉ वाटर इंजीनियर, सॉरी, जो आपके बार-बार आपके Waste Water Engineering में आपके सामने आती रहेगी, ठीक है। हम कुछ, कुछ उन पैरामीटर्स के बारे में बात करेंगे जो आपके Waste Water Engineering में बार-बार आपके सामने आते रहेगी। वो सबसे पहले यहाँ पे, सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे वेस्ट वाटर क्या होता है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे वेस्ट वाटर क्या होता है। अब वेस्ट वाटर की बात करें तो वेस्ट वाटर को हम लोग सीवेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग वेस्ट वाटर को? सीवेज भी हम लोग वेस्ट वाटर को बोलते हैं। तो सीवेज और वेस्ट वाटर, सीवेज और वेस्ट वाटर क्या है सीवेज? ध्यान रखना ये सीवेज है, ये सीवर्स है, ये सीवेज है, ये सीवर्स है। सीवर्स वो पाइप जिसमें सीवेज कैरी किया जाता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। सीवर्स और सीवेज में, सीवर्स वो पाइप है जिसमें आप लोग सीवेज को ले जाओगे। सीवेज क्या है आपका वेस्ट वाटर, जो वाटर आपने यूज कर दिया वो सीवेज बन गया। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अब दरअसल में अगर मैं सीवेज की बात करूं तो सीवेज होता क्या है? सीवेज दरअसल में मिक्सचर होता है वाटर एंड लिक्विड वेस्ट का। सीवेज क्या होता है? सीवेज दरअसल में आपका वाटर और लिक्विड वेस्ट का, वाटर और लिक्विड वेस्ट का एक मिक्सचर होता है। और ये जो मिक्सचर आपका बनता है, ये मिक्सचर आपका due to different activities in community के वजह से बनता है। जो भी पानी आपने कम्युनिटी में सप्लाई किया, उस पानी का डिफरेंट यूजेज हुआ, जिसके वजह से आपका सीवेज बना, जिसके वजह से आपका सीवेज बना। जैसे आपने घर में वाटर सप्लाई किया, घर में वाटर सप्लाई किया तो उस, उस वो जो आपने वाटर सप्लाई किया वो वाटर सप्लाई आपके किचन में भी यूज हो रहा है, वो वाटर आपका जो है बाथरूम में भी यूज हो रहा है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? For any type of purpose you are using that water. जैसे ही वो वाटर आपके पास यूज हो रहा है, वो वाटर कहीं ना कहीं आपके एक वेस्ट में कन्वर्ट हो रहा है, जिसको हम लोग वेस्ट वाटर बोलते हैं। उस वेस्ट वाटर को टेक्निकली हम लोग सीवेज बोलते हैं। उस वेस्ट वाटर को टेक्निकली हम लोग सीवेज बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब यही वाटर आपने जो है सप्लाई किया इंडस्ट्रीज में, यही वाटर आपने किया सप्लाई इंडस्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में जो है डिफरेंट एक्टिविटीज में ये वाटर यूज हुआ।
इंडस्ट्रीज में डिफरेंट एक्टिविटीज में ये वाटर यूज हुआ। वाटर यूज होने के बाद जैसे इंडस्ट्री से बाहर निकलती है उस वाटर को हम लोग Waste Water बोलेंगे। और ये Waste Water कहां से आ रही है? ये Waste Water आपकी सीवेज से, सॉरी इंडस्ट्री से आ रही है, तो इसको हम लोग इंडस्ट्रियल Waste Water बोलेंगे। जो घर में आपने सप्लाई किया, घर में जब आपने सप्लाई किया तो आपने डोमेस्टिक पर्पज के लिए सप्लाई किया, डोमेस्टिक पर्पज के लिए सप्लाई किया, यस और नो, यस और नो, जल्दी से बोलो। कपड़ा धोना है, नहाना है, सही बात है कि नहीं, इन सब चीजों, खाना बनाना है, इन सब चीजों के लिए आपने वाटर को सप्लाई किया। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब इन सब चीजों को यूज करने के बाद जो वाटर इमीडिएटली आपका जो है यूज होके बाहर आ रहा है उसको हम लोग बोलेंगे डोमेस्टिक सीवेज। जो घर से बाहर आ रहा है डोमेस्टिक सीवेज, जो इंडस्ट्री से बाहर आ रहा है इंडस्ट्रियल सीवेज। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस और नो। तीसरी बात, तीसरी बात मैंने आपको क्या कहा कि सीवेज की अगर मैं बात करूं तो सीवेज आपका डोमेस्टिक भी हो सकता है और सीवेज आपका इंडस्ट्रियल भी हो सकता है। सीवेज आपका डोमेस्टिक भी हो सकता है, सीवेज आपका इंडस्ट्रियल भी हो सकता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? एक और टाइप का सीवेज या एक और टाइप का Waste Water आपको देखने को मिलेगा जिसको हम लोग ड्रेनेज बोलते हैं, जिसको हम लोग ड्रेनेज बोलते हैं। अब ये ड्रेनेज क्या है? अब ये ड्रेनेज क्या है? ये ड्रेनेज कैसे आपका बनता है? ये ड्रेनेज कैसे आपका बनता है? अब देखो यार, आपने देखा होगा कि जैसे ही मान लो फॉर एग्जांपल ये ड्रेनेज कैसे बनेगा, ड्रेनेज कैसे बनेगा, देखो होता क्या है, देखो जरा, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल ये आपके पेड़ पौधे हैं, ठीक है, ये आपका बिल्डिंग है, ठीक है, ये आपका घर वर है, जो मर्जी है, जो मर्जी समझ लो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? क्या हुआ, यहां पे हुई बारिश, यहां पे हुई बारिश, ठीक, बारिश होने की वजह से क्या हो गया, कुछ वाटर इंटरसेप्ट कर जाएगा, कुछ वाटर इंटरसेप्ट कर जाएगा, या कुछ वाटर को इंटरसेप्ट करेगा, जो भी आपके पास बिल्डिंग होगा, जो भी आपके पास प्लांट होगा, इंटरसेप्ट करेगा मतलब उसको रोकेगा। मतलब बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? उसको रोक देगा। कुछ वाटर जो है, कुछ वाटर जो है आपका इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा, कुछ वाटर जो है आपका इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा, जिसके वजह से आपका ग्राउंड वाटर टेबल रिचार्ज होगा या ग्राउंड वाटर टेबल आपका बनता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? कुछ वाटर इंटरसेप्ट होगा, कुछ वाटर इन्फिल्ट्रेट होगा, इन्फिल्ट्रेट होगा। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? कुछ वाटर, कुछ वाटर आपके डिप्रेशन ट्रेंचेस में चले जाएंगे, जो भी आपके गड्ढे वड्ढे होंगे कुछ वाटर यहीं पे स्टक हो जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? कुछ वाटर फर्दर आपका वापस से इवेपोरेट हो जाएगा, कुछ वाटर वापस से इवेपोरेट हो जाएगा। अब देखो रेनफॉल जब भी होता है ना, रेनफॉल होता है तो ये सारी चीजें होती हैं। वाटर आपका इंटरसेप्ट होगा, वाटर आपका इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा, वाटर आपका गड्ढों में भर जाएगा, वाटर आपका वापस से इवेपोरेट हो जाएगा। अब इनमें से कुछ बचा हुआ पानी ऐसा भी होगा जो आपके सरफेस के ऊपर रन कर रहा होगा, इनमें से कुछ वैसा बचा हुआ पानी भी होगा। ये सब होने के बाद वाटर जो है आपके सरफेस पे रन करता हुआ आपको देखने को मिलता है। इस वाटर को हम लोग बोलते हैं ड्रेनेज और इसी वाटर को बोला जाता है रन ऑफ।
इस वाटर को बोलते हैं हम लोग ड्रेनेज, इस वाटर को बोला जाता है रन ऑफ। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो जब ज्यादा बारिश होती है, तो जब ज्यादा बारिश होती है आपके एरियाज में, आपके एरियाज में एक ये वाला वाटर होता है ड्रेनेज वाटर या रन ऑफ वाटर, ये भी कहीं ना कहीं एक वेस्ट वाटर है, ये भी कहीं ना कहीं एक वेस्ट वाटर है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इसमें बहुत सारा मिट्टी मुट्टी होगा, इसमें बहुत सारे पेड़ पौधे के पत्ते पुत्ते होंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? बोले यार, इज दिस क्लियर और not, is this clear और नॉट? कीचड़ वाला पानी होगा ना ये, ये भी आपका एक वेस्ट वाटर होता है, ये भी आपका एक वेस्ट वाटर होता है जो आपको, जिसको भी आप, इसको भी आपको कलेक्ट करना है, इसको भी आपको कलेक्ट करना है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो जनरली हमने यहाँ पे अभी ये देखा कि जब हम लोग सीवेज की बात करते हैं तो मेरे पास मोटे तौर पे तीन टाइप के जो वेस्ट वाटर है ये हमारा कलेक्ट करना है हमारे को। एक तो वो वाटर जो आपके डोमेस्टिक पर्पज में यूज होके बाद वेस्ट हुआ है उसको कलेक्ट किया। दूसरा वो वाटर जो आपने इंडस्ट्रीज में ट्रांसफर किया था, इंडस्ट्री को सप्लाई किया था और इंडस्ट्रीज वालों ने यूज करके उसको जो है वापस से दे दिया आपको, वेस्ट करके, गंदा करके। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? उसके बाद तीसरा ऐसा वाटर जो आपके रेनफॉल की वजह से रन ऑफ के फॉर्म में आपको जो है सरफेस के ऊपर बहता हुआ देखने को मिलेगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यस और नो जल्दी से बोलो, यस और नो जल्दी से बोलो। तो बेसिकली हमारे पास ये तीन टाइप के वाटर है जिसको आपने कलेक्ट करना है। बोलो बात क्लियर है? बोलो बात क्लियर है? यस और नो? ये पूरा प्रोसेस सबको समझ में आया कि नहीं आया? पूरा प्रोसेस सबको समझ में आया कि नहीं आया? तो अगर मैं सीवेज की बात करूं, अगर मैं सीवेज की बात करूं तो सीवेज क्या है? It is a mixture of waste water, it is a mixture of, it is a mixture of water and liquid, it is a mixture of water and liquid waste, liquid waste generated, generated due to different activities in community, generated due to, due to, due to different activities, due to different activities in community. बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? Now depending upon the mode of generation, depending upon, समझ में आ रहा है ना सबको? बोलो यार, upon the mode of generation, depending upon the mode of generation, it is further classified as, it is further classified as number one, it is further classified as number one, domestic sewage.
डोमेस्टिक सीवेज, अगर डोमेस्टिक सीवेज की बात करूँ तो it is a mixture of liquid waste generated due to domestic activities. It is a mixture of या mixture, it is a mixture, it is a mixture and mixture of लिखो, it is a mixture of liquid waste generated, generated due to domestic activities, due to domestic activities. ठीक है जी, तो डोमेस्टिक एक्टिविटीज कुछ भी हो सकती है आपकी, ठीक, जो भी आपका डेली यूज के लिए आपका यूज होता है water. Yes, now next type आपका है इंडस्ट्रियल वेस्ट। नेक्स्ट टाइप जो आपके पास है that is your industrial waste. Industrial waste का मतलब क्या है? If it is produced, if it is produced after industrial activities, after industrial activities, it is termed as, it is termed as industrial waste. It is termed as industrial waste. ठीक, third one, third one is your drainage or runoff. Drainage or runoff. It is a mixture of water and liquid waste produced after heavy rainfall. It is a mixture of water and liquid waste, water and liquid waste produced after, produced after heavy rainfall, heavy rainfall. बोले यहाँ तक बात समझ में आई सभी को? बोले यहाँ तक बात समझ में आई? ठीक, चलिए अब देखो जरा, अब देखो जरा, एक नोट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है। क्या नोट पॉइंट ध्यान में रखना है? जनरली जो किचन और बाथरूम से आपको वेस्ट मिलता है, जो किचन और बाथरूम से आपको वेस्ट मिलता है उसको हम लोग टेक्निकली सलेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको टेक्निकली हम लोग? Sludge. Kitchen and bathroom waste, Kitchen and bathroom waste are termed as, are termed as sludge. क्या बोलते हैं इसको हम लोग? सलेज। अब ध्यान रखना, इसको कंफ्यूज मत करना स्लज के साथ। स्लज अलग चीज होती है, सलेज अलग चीज होती है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? स्लज अलग चीज होती है और सलेज अलग चीज होती है। सलेज आपका किचन और बाथरूम के वेस्ट को बोलते हैं सलेज। और स्लज क्या होता है? स्लज आपका वो सेडिमेंटेशन में जो निकलता है ना, जो भी आपके पास सॉलिड वेस्ट होते हैं जो आपके सेटल करते हैं, सही बात है कि नहीं, उसको हम लोग स्लज बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? सलेज किसको बोलते हैं? सलेज हम लोग बोलते हैं किचन और बाथरूम वेस्ट को। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? यस नो, जल्दी से बोलो। अब एक और चीज सुनो, अब अब एक और चीज सुनो। आपने देखा कि हमारे पास टेक्निकली तीन टाइप के वाटर है मोटे तौर पे, जिसको आपको जो है कलेक्ट करना है। अगर आप ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनेंगे अब आप लोग, डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज की अगर मैं बात करूं, ध्यान सुनना, डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज की अगर मैं बात करूं, इन दोनों में प्राइम इंप्योरिटी जो होती है, इन दोनों की जो प्राइम इंप्योरिटी होती है, प्राइम इंप्योरिटी का मतलब जो सबसे ज्यादा पाए जाने वाले इंप्योरिटीज, सबसे ज्यादा पाए जाने वाले इंप्योरिटीज डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज में जो होता है वो आपका ऑर्गेनिक मैटर होता है। क्या होता है आपका? ऑर्गेनिक मैटर होता है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? दूसरी ओर अगर मैं ड्रेनेज और रन ऑफ की बात करूं तो यहाँ पे आपका जो प्राइम, आपके पास जो, यहाँ पे जो आपका प्राइम इंप्योरिटी होता है, जो आपका प्राइम इंप्योरिटी होता है वो आपका जो है, वो आपका जो है इनऑर्गेनिक मैटर होता है, वो आपका इनऑर्गेनिक मैटर होता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब क्योंकि अगर मैं बात करूं तो ऑर्गेनिक मैटर अगर आपका ज्यादा हो या माइक्रो ऑर्गेनिज्म पानी में ज्यादा हो तो वो आपके लिए ज्यादा खतरनाक होगा, वो आपके लिए ज्यादा खतरनाक होगा। इसीलिए डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज को हम लोग कलेक्टिवली, इसीलिए डोमेस्टिक सीवेज को और इंडस्ट्रियल सीवेज को हम लोग कलेक्टिवली एक नाम देते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं सैनिटरी सीवेज, जिसको हम लोग बोलते हैं सैनिटरी सीवेज। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि अगर डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज अगर आपके बाहर ओपनली ऐसे ही गिरे तो वो कहीं ना कहीं आप बोल सकते हैं कि सैनिटरी कंडीशंस खराब कर देंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज को हम लोग सैनिटरी सीवेज बोलते हैं। और इन दोनों को हमने इकट्ठा क्यों किया, इन दोनों को ही क्यों इकट्ठा किया, इन दोनों को ही क्यों इकट्ठा किया, इन दोनों को ही इसलिए इकट्ठा किया क्योंकि डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज में प्राइम इंप्योरिटीज ऑर्गेनिक मैटर होता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? बोलो बात समझ में हो रही आ रही है कि नहीं आ रही है? यस और नो, जल्दी से बोलो।
बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस, ठीक है। वेयर एज अगर मैं ड्रेनेज और रन ऑफ की बात करूं तो यहाँ पे जो प्राइम इंप्योरिटी होती है वो आपकी इनऑर्गेनिक मैटर होती है। अब ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा डेंजरस होता है, क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर जितना ज्यादा प्रेजेंट होगा उतना ज्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा, उतना ज्यादा माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा। क्यों? क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिक मैटर को क्या करता है? खाता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिक मैटर का क्या है? खाना है। सॉरी, सही बात है कि नहीं है? ऑर्गेनिक मैटर जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का खाना है। ऑर्गेनिक मैटर जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म का खाना है। अब जहां पे खाना ज्यादा होगा, जहां पे फूड ज्यादा होगा, ऑब्वियस सी बात है वहां पे उस टाइप के जो आपके पास आप बोल सकते हैं प्रजाति वो ज्यादा मिलेगी। तो इसका मतलब डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज में ऑर्गेनिक मैटर की वजह से आप बोल सकते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है? इसीलिए डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज को हम लोग कंबाइनली सैनिटरी सीवेज बोलते हैं। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज जो आप कलेक्ट कर रहे हो ये कहीं पर भी अगर फेल हो गया, कहीं पर भी लीकेज हो गई, तो अनसैनिटरी कंडीशंस वहां पे डेवलप हो जाएंगी। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? जिसके वजह से बीमारियां बीमारियां आपको हो सकती है। अब दूसरी ओर अगर मैं ड्रेनेज की बात करूं, रन ऑफ की बात करूं, इसमें ज्यादातर आपको जो है ज्यादा परसेंटेज आपको किसका देखने को मिलेगा? इनऑर्गेनिक मैटर का। मैंने ऐसे नहीं बोला कि इसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर बिल्कुल नहीं होगा, इसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर होगा बट ज्यादा रेशियो में इनऑर्गेनिक मैटर होगा। प्राइम इंप्योरिटी यहाँ पे कौन सी होगी? इनऑर्गेनिक मैटर। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? और इनऑर्गेनिक मैटर ऐसा कोई खतरा नहीं है इनऑर्गेनिक मैटर का, उसको आप लोग डायरेक्टली सोर्स में भी डाल दो, कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। बोलो बात समझ में आई या सुनो, जल्दी से बोलो। तो, तो आपको एक और चीज ध्यान रखना है, क्या चीज ध्यान रखना है कि डोमेस्टिक सीवेज की domestic sewage and industrial sewage and industrial sewage, देखो ये आपको डायरेक्टली नाम तो याद रहेगा, इंडस्ट्रियल सीवेज और डोमेस्टिक सीवेज को सैनिटरी सीवेज बोलते हैं। अब क्यों बोलते हैं, सिर्फ इन दोनों को क्यों कलेक्ट किया, इसके बारे में रीजन मैंने आपको बता दिया, ठीक है कि नहीं है? बोलो यार, domestic sewage and industrial sewage taken together, taken together is called, is called sanitary sewage, is called sanitary sewage. बोलो कितने लोगों को बात समझ में आई भाई? बोलो कितने लोगों को बात समझ में आई या सुनो? ठीक है जी, अब आगे देखो जरा, अब आगे देखिए जरा, अब आगे देखो जरा। ठीक है, हाँ जी संदीप समझ में आ रहा है बेटा, समझ में आ रहा है? यस, आशना, रोहित।
देखो बहुत आराम से चला है चीजें और बहुत ध्यान से सुनना है हर एक चीज को, बहुत ध्यान से सुनना है हर एक चीज को। हर एक टर्म आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, हाँ, अब आगे देखो जरा, अब आगे देखो जरा, ठीक। अब देखो जरा, अगर मैं, अगर मैं इन तीनों को कंपेयर करूँ, अगर मैं इन तीनों को कंपेयर करूँ, डोमेस्टिक सीवेज, इंडस्ट्रियल सीवेज और ड्रेनेज सीवेज की, ठीक, या आप बोल सकते हैं डोमेस्टिक सीवेज और इंडस्ट्रियल सीवेज को तो हमने कंबाइन कर दिया, अब आपके पास सीवेज दो टाइप के रह गए। कौन कौन से दो टाइप के रह गए बताना जरा। आपके पास सैनिटरी सीवेज रह गया और आपके पास ड्रेनेज डिस्चार्ज रह गया, या ड्रेनेज आपके पास रह गया, या रन ऑफ आपके पास रह गया। बोलो बात क्लियर है कि नहीं? अब ध्यान से सुनो, जनरली ये जो आपके पास ड्रेनेज वाला जो आपके पास वाटर होता है, जनरली जो आपके पास ड्रेनेज वाला जो डिस्चार्ज आता है वो जनरली 20 टू 30 टाइम्स ज्यादा होता है as compare to sanitary sewage discharge. मतलब सैनिटरी सीवेज का जो आपके पास लिक्विड होगा या पानी आएगा, समझ लो एक हिसाब से पानी ही होता है आपके पास, ठीक है, एक हिसाब से पानी होता है ये भी, ठीक है। जो सैनिटरी सीवेज का जो वाटर आएगा या डिस्चार्ज आएगा उससे 20 से 30 गुना ज्यादा पानी आपके ड्रेनेज और रन ऑफ के केस में होता है। अब बोलेंगे सर ऐसा कहाँ होता है, नालियाँ तो सूखी हुई है। पर ध्यान रखना जब आपका बरसात का मौसम होता है या ज्यादा बारिश होती है तो उस टाइम पे ड्रेनेज डिस्चार्ज बहुत ज्यादा आपका निकल के आता है, ड्रेनेज डिस्चार्ज बहुत ज्यादा आपका निकल के आता है। और इस टाइम पे अगर आपके पास प्रॉपर ड्रेनेज डिस्चार्ज को कैरी करने या डिस्पोज करने का फैसिलिटी ना हो तो शहर में पानी भर जाता है। तो आपने देखा होगा हमारे इंडिया में मोस्टली क्या होता है, जब भी बरसात आती है तो जितने भी प्लेन आपके पास शहर है, जितने भी प्लेन शहर है आपके, हिमाचल में तो ऐसे कंडीशन नहीं होता है क्योंकि हमारे पास पहाड़ हैं, नदियाँ हैं, नाले हैं, खड़ हैं, सही बात है, उसमें चला जाएगा। बट जितने भी आपके जो है प्लेन इलाके हैं वहाँ पे आपने देखा होगा कि वहाँ पे कहीं ना कहीं शहरों में पानी भरा होता है, गाड़ियाँ डूब रही है, लोग डूब रहे हैं, साइकिल सिर पे लेके घूम रहे हैं। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? वो कहीं ना कहीं आपके ड्रेनेज रन ऑफ की वजह से ही होता है। किसकी वजह से होता है? वो आपके ड्रेनेज रन ऑफ की वजह से ही होता है। अब मैंने क्या बोला, ड्रेनेज रन ऑफ या ड्रेनेज डिस्चार्ज अप्रोक्सीमेटली 20 टू 30% ज्यादा होता है। अब ध्यान रखना ये आपका ऑन एन एवरेज वैल्यू है जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है कि नहीं है। हो सकता है कहीं पे 100% ज्यादा भी हो, हो सकता है कहीं पे बहुत ज्यादा भी हो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं है? जैसे आपको पता है सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है, मौसिनराम, चेरापूंजी, लाइक दिस। ऐसी जगह पे आप बोल सकते हैं कि ड्रेनेज का डिस्चार्ज जो है वो आपका 100% से भी ज्यादा है क्योंकि रोज ही बारिश होती है वहाँ पे। बोलो सही बात है कि नहीं है? दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश वही होती है ना। बोलो यस और नो। तो आप बोल सकते हैं कि ड्रेनेज डिस्चार्ज, तो आप बोल सकते हैं drainage discharge is approximately, is approximately, is approximately 20 to 30 times, 20 to 30 times more than, more than sanitary sewage, sanitary sewage. बोलो बात क्लियर हुई?
बोलो बात क्लियर हुई? यहां तक बात क्लियर हुई? अब देखो जरा एक और चीज, <clears throat> ठीक, तो ये तो रही आपकी सीवेज के बारे में बात, ये तो रही आपकी सीवेज के बारे में बात। सीवेज क्या है, सीवेज कहां से आया और कौन-कौन से सीवेज आपको कैरी कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं है? बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और जो डिफरेंट टाइप के सीवेज बने आपके पास, कौन-कौन से सीवेज बने, सैनिटरी सीवेज और ड्रेनेज डिस्चार्ज। अब इन दोनों को कंपेयर करके भी देखा कि किसका डिस्चार्ज ज्यादा रहेगा, किसमें डिस्चार्ज ज्यादा रहेगा। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? अब जैसी सीवेज आपका डेवलप हुआ, जैसे ही आपका सीवेज डेवलप हुआ, घर में पानी यूज हुआ, इंडस्ट्री में पानी यूज हुआ, बारिश होके पानी आया, बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इन सारी चीजों को कलेक्ट करना है या इन सारी चीजों को कैरी करना है, तो इन सारी चीजों को कैरी करके आपको कहां ले जाना है? सबसे पहले तो आप लोग प्लांट में ले जाओगे, ट्रीटमेंट प्लांट में, फिर जाके उसको आपको, फिर जाके उसको आप लोग डिस्पोज करोगे। प्लांट में ले जाने के लिए आप लोग एक पाइप यूज कर रहे हो, प्लांट में ले जाने के लिए आप लोग एक पाइप यूज कर रहे हो जिसका नाम है सीवर्स, जिसका नाम है सीवर्स। ध्यान रखना, सीवर्स क्या है? सीवर्स आपके पाइप हैं, या उसको कंडक्ट भी बोल सकते हैं, कोई भी क्लोज चीज को हम लोग कंडक्ट बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? सीवर्स आपके पाइप हैं और कंडक्ट्स हैं जो आपके सीवेज को कलेक्ट करेंगे from one point to another point in the sewerage system. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो सीवर्स क्या है? They are pipe और conduit, they are pipe और conduit required, required to carry, required to carry the sewage, required to carry the sewage from, from one point to another point, from one point to another point, from one point to another point in sewerage system, in sewerage system, in sewerage system. ठीक है, तो इसको हम लोग सीवर्स बोलते हैं। दूसरा टर्म हो गया सीवेज के बाद। तीसरा टर्म आपके पास हो गया सीवरेज सिस्टम। तीसरा टर्म हो गया आपके पास सीवरेज सिस्टम। तीसरा टर्म हो गया आपका सीवरेज सिस्टम। अब देखो यार, अभी तक हमने बात किया सीवरेज के बारे में, अभी तक बात किया हमने सीवेज के बारे में। अब बात कर रहे हैं हम लोग सीवरेज सिस्टम के बारे में। अब बात कर रहे हैं हम लोग सीवरेज सिस्टम के बारे में। अब इस सीवरेज सिस्टम क्या है, ध्यान से सुनो। अब पूरे के पूरे Waste Water Engineering में आपने क्या किया, आपने सीवेज को कलेक्ट किया, सीवेज को ट्रीट किया, ट्रीट करके डिस्पोज कर दिया। आपने क्या किया, आपने जो आपका वेस्ट वाटर जनरेट हो रहा था उसको आपने कलेक्ट किया थ्रू सीवर्स, फिर आपने प्लांट में ले गए, उसको ट्रीट किया, ट्रीट करके फिर आप, फिर आप लोग जो है उसको फेंक रहे हो। ये पूरा का पूरा जो आपका सिस्टम होता है उस सिस्टम को हम लोग बोलते हैं सीवरेज सिस्टम। उस सिस्टम को बोलते हैं हम लोग सीवरेज सिस्टम। सीवरेज सिस्टम का मतलब ऐसे मत समझना कि जो भी आपने सीवरेज का पाइप बिछाया हुआ है उस पूरे पाइप को सीवरेज सिस्टम बोलते हैं ना।
सीवरेज सिस्टम का एक पार्ट है सीवर्स। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? सीवरेज सिस्टम का एक पार्ट है सीवर्स। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? सीवरेज सिस्टम के अंदर वो सीवर्स भी आएगा, बट उसके अलावा सीवरेज सिस्टम के अंदर आपका जो है सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट भी आएगा, उसके बाद आपका जो डिस्पोजल करने के लिए जो आपके पास पाइप है वो भी आएगा। ये पूरा प्रोसेस जिसमें आपने कलेक्ट किया, कलेक्ट करने के बाद आपने उसको ट्रीट किया, ट्रीट करने के बाद उसको आपने फिर से फेंक दिया, ये पूरे प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग सीवरेज सिस्टम। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? The entire process, the entire process, the entire process in which, the entire process in which sewage is collected, the entire process in which sewage is collected, treated, sewage is collected, treated and disposed, and disposed is termed as, is termed as sewerage system, is termed as sewerage system. बोलो यार बात समझ में आ रही है? हाँ जी, एक एक टर्म समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बोर तो नहीं हो रहे सारे? ठीक, पक्का? अब सुनो आगे, अब <clears throat> अब सुनो आगे, अब देखो आगे की कहानी अब, ठीक, अब देखो आगे की कहानी। <clears throat> अब जो भी आपका ये वेस्ट जनरेट हुआ है, ये भी आप जो भी आपका वेस्ट जनरेट हुआ है, मेरे पास दो टाइप के सीवेज, दो, मेरे पास दो टाइप के क्या है बेटा, मेरे दो, मेरे पास दो टाइप के सीवरेज हैं। कौन कौन से? एक सैनिटरी है, एक ड्रेनेज है। एक सैनिटरी है और एक ड्रेनेज है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब ये जो सैनिटरी आपके पास जो सीवेज है और जो आपका ड्रेनेज, जो आपके पास ड्रेनेज की वजह से जो भी आपका सीवेज जनरेट हुआ है, तो इन दोनों वाटर को कलेक्ट करने के जो तरीका होता है, इन दोनों वाटर को जो कलेक्ट करने का जो तरीका होता है, उसके वजह से, उसके वजह से, उसके वजह से डिफरेंट तरीके में, या आप बोल सकते हैं कलेक्शन सिस्टम में, या एक आपके पास एक अलग सिस्टम आपका डेवलप हो जाता है, या आपके पास एक अलग टाइप का सिस्टम डेवलप हो जाता है। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? मैंने क्या बोला, depending upon the mode of collection, मतलब कहने का मतलब ये है कि ये सैनिटरी सीवेज और जो आपके पास ड्रेनेज का सीवेज है, इन दोनों को आप लोग किस तरीके से कलेक्ट कर रहे हो, क्या इनको आप लोग एक साथ कलेक्ट कर रहे हो, क्या इनको आप लोग सेपरेटली कलेक्ट कर रहे हो, जिसके वजह से आपके पास दो अलग-अलग टाइप के सिस्टम बन जाते हैं, दो अलग-अलग टाइप के सिस्टम बन जाते हैं फॉर कलेक्टिंग द सीवेज। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो बात समझ में आ रही है? मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि depending upon, depending upon mode of collection of sewage, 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 it is classified into, it is classified into, it is classified into number one, <clears throat> it is classified into number one, separate, separate sewerage system, separate sewerage system and combined sewerage system, and combined sewerage system. ठीक, तो दो आपके सिस्टम बन जाते हैं, एक आपका बनता है सेपरेट सीवरेज सिस्टम, एक आपके पास बनता है, एक आपके पास बनता है combined sewerage, combined sewerage system. ठीक, एक आपके पास बनता है कंबाइंड सीवरेज सिस्टम। अब ये सेपरेट सीवरेज सिस्टम क्या होता है, कंबाइंड सीवरेज सिस्टम क्या होता है, इसको समझने के लिए हम लोग जो है एक पूरा का पूरा एनालिसिस देख लेते हैं, किस तरीके से आपके जो है पाइप्स ग्राउंड के नीचे आपने ले किए होते हैं। ध्यान रखना, जितने भी पाइप्स आपके होते हैं, चाहे वो, अ, ट्रीटेड वाटर का हो चाहे वो वेस्ट वाटर का हो, सारे के सारे पाइप्स जनरली आपके ग्राउंड के नीचे क्या किए होते हैं, हमने ले किया होता है। सही बात है कि नहीं? All the pipes are laid below the ground. Ground के नीचे ही दबाते हैं सारे पाइप्स को। अब ऐसा क्यों करते हैं, क्यों हम लोग ग्राउंड के नीचे ही दबा रहे हैं पाइप को? हम लोग ग्राउंड के नीचे ही पाइप को इसलिए दबाते हैं क्योंकि, क्योंकि ग्राउंड के ऊपर इतना हमारे पास स्पेस अवेलेबल नहीं होता है। कंजस्टेड जगहों पे आप लोग ज्यादातर यही कोशिश करोगे कि पाइप को ग्राउंड के नीचे ही लगाया जाए। अगर एरिया कंजस्टेड है, सारे पाइप्स ऊपर से गुजर रहे हैं, तो एक चीज बताओ, पाइप च-, पाइप, पाइप को रन करवाओगे या आदमी को चलने के लिए जगह रखोगे? तो इसलिए जनरली क्या होता है, जनरली हमने पाइप जो है ग्राउंड के नीचे ही क्या किया होता है, ले किया होता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? या सुनो, अब देखो पाइप्स आपके जो हैं किस टाइप के होते हैं, देखो जरा किस तरीके से या किस पैटर्न में आपने पाइप को जो है कलेक्ट किया होता है या किस पैटर्न में आपने जो है पाइप को, अ, प्लेस किया होता है। ठीक, ध्यान से सुनो आप, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट है और बेसिक चीजें हैं ये सारी, बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बेसिक चीजें हैं और यही चीजें आपको कंफ्यूज करती है। ध्यान से सुनो। <clears throat> देखो मैंने यहाँ पे तीन लाइनें लगाई हैं, मैंने यहाँ पे तीन लाइनें लगाई हैं और दो की डायरेक्शन सेम है, एक की डायरेक्शन अलग है। क्या है देखो जरा, ये आपके पास है <clears throat> रॉ वाटर, ये आपके पास है रॉ वाटर, ये आपके पास है रॉ वाटर। बोलो बात समझ, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? रॉ वाटर का मतलब वो वाटर जो आप लोग जो है ट्रीट करके, ट्रीट करके पीने के लिए भेज रहे हो।
ये आपका वो पानी है, वो ये आपका वो पानी है जो आप लोग पीने के लिए भेज रहे हो। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ग्राउंड के नीचे सबसे ऊपर वाली जो पाइप होती है वो पाइप होती है आपकी कौन सी वाली? रॉ वाटर की। वो पाइप होती है आपकी कौन सी वाली? रॉ वाटर की। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब नीचे मैंने दो अलग अलग पाइप लगाए हुए हैं। अब नीचे मैंने दो अलग अलग पाइप लगाए हुए हैं। अब ये दोनों पाइप क्या क्या चीज कैरी कर रही है देखो जरा। ये ऊपर वाली पाइप आपकी ड्रेनेज कैरी कर रही है या रन ऑफ हम उसको बोल सकते हैं, और नीचे वाली पाइप जो है आपकी सैनिटरी सीवेज को जो है वो कलेक्ट कर रही है। नीचे वाली पाइप जो है आपकी सैनिटरी सीवेज को कलेक्ट कर रही है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो अगर आप ध्यान दो, ड्रेनेज और सैनिटरी सीवेज दोनों ही सीवेज है। ड्रेनेज और सैनिटरी सीवेज दोनों ही सीवेज ही है ना, बोला यस और नो, जल्दी से बोलो यार। ड्रेनेज और सैनिटरी सीवेज दोनों ही सीवेज है कि नहीं है? बिल्कुल सही है, दोनों ही सीवेज हैं। अब दोनों सीवेज को कलेक्ट करने के लिए आपने अलग अलग पाइप लगा रखा, लगा रखा हुआ है। दोनों सीवेज को कलेक्ट करने के लिए आपने दो अलग अलग पाइप लगा रखे हैं। तो बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो ऐसे सीवरेज सिस्टम जहां पे आपने सेवरेज, जहां पे आपने जो है सैनिटरी सीवेज और ड्रेनेज को अलग अलग आप लोग कलेक्ट करके ले जाते हो, उसको हम लोग बोलते हैं सेपरेट सीवरेज सिस्टम। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? Separate, separate sewerage system. अब सर आपने क्या किया है कि रॉ वाटर वाली जो पाइप है, जो हम लोग पीने वाली पाइप है, उसको सबसे ऊपर रखा हुआ है, ड्रेनेज वाली पाइप है उसको नीचे रखा हुआ है, सैनिटरी सीवेज जो है उसको सबसे नीचे रखा हुआ है। ऐसा क्यों किया है? ऐसा क्यों किया है? ध्यान से सुनो, क्योंकि हाँ, क्योंकि जितने भी पाइप्स हैं, देखो यार, क्योंकि जितने भी आपके पास ये वाटर है, ये कहीं ना कहीं आप लोग पाइप से ही क्या कर रहे हो, सप्लाई कर रहे हो, कहीं ना कहीं पाइप से ही सप्लाई कर रहे हो। जब पाइप होगा तो ऑब्वियस सी बात है पाइप्स में जॉइंट भी होगा, जब पाइप होगा पाइप में जॉइंट भी होगा। अब जब जॉइंट होगा तो ऑब्वियस सी बात है जॉइंट से लीकेज भी होगा, जब जॉइंट होगा ऑब्वियस सी बात है लीकेज भी होगा। अगर मैं रॉ वाटर के पाइप को यहाँ पे लगाऊं, मान लो इनके बीच में लगा दूं, यहाँ पे हो सकता है यहाँ बीच में लगा दूं, यहाँ बीच में लगा दूं, क्या हो गया, यहाँ पे ये वाला पाइप भी क्या हो गया बेटा, यहाँ पे ये वाला पाइप से लीकेज हो गई, ये वाला पाइप भी यहाँ पे थोड़ा बहुत लीकेज कर रहा है। तो क्या हो जाएगा कि यहाँ से इस वाले पाइप से जो गंदा पानी है वो कहीं ना कहीं आपके रॉ वाटर में आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इसीलिए रॉ वाटर के पाइप को हम लोग सबसे ऊपर रखते हैं। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? ठीक है कि नहीं है? ठीक। अब फर्दर आपने ड्रेनेज वाले पाइप को ऊपर रखा है, सैनिटरी सीवेज वाले पाइप को नीचे रखा हुआ है। अब ड्रेनेज वाले पाइप को ऊपर क्यों रखा हुआ है? क्योंकि ड्रेनेज वाले पाइप में जो प्राइम इंप्योरिटीज हैं वो आपकी इनऑर्गेनिक मैटर है, इसका मतलब अगर मैं ड्रेनेज वाले पाइप को अलग से लगाऊँगा तो यहाँ पे मेरे पास as such organic matter, organic matter है तो है बट बहुत कम है। तो ड्रेनेज वाले पाइप को अगर मैं अलग से लगाऊँगा तो ड्रेनेज वाले वाटर को मैं बिना ट्रीट करके वापस से सोर्स में फेंक सकता हूँ। अब मेरे पास ट्रीट करने के लिए सिर्फ सैनिटरी सीवेज है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? यस और नो? अब सेपरेट करने का तो मतलब यही था ना कि आपका जो है ओवरऑल आप बोल सकते हैं, सेपरेट करने का मतलब तो यही था कि आपका जो ओवरऑल है ट्रीटमेंट का जो कॉस्ट है वो आपका कम हो जाएगा, कम पानी अब आपको ट्रीट करना पड़ेगा क्योंकि ड्रेनेज वाले को अलग से मैं सीधे ही पानी में फेंक दे रहा हूँ, ड्रेनेज, ड्रेनेज वाले को सीधे ही बिना ट्रीट करके क्या कर रहे हैं हम लोग, डिस्पोज कर दे रहे हैं। सैनिटरी सीवेज को सबसे नीचे हमने रखा हुआ है। क्यों नीचे रखा हुआ है? क्योंकि इसमें ऑर्गेनिक मैटर सबसे ज्यादा होता है। अगर सैनिटरी सीवेज के ऊपर रखते हैं, ड्रेनेज सीवेज को नीचे रखते हैं, तो मान लो सैनिटरी सीवेज क्या हो गया, सैनिटरी सीवेज आपका लीक हो गया, तो वो अगर ड्रेनेज में ऐड हो जाएगा तो ड्रेनेज की क्वालिटी को भी खराब कर देगा और खराब कर देगा। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? जिसकी वजह से ड्रेनेज और सैनिटरी दोनों को ट्रीट करना पड़ सकता है, इसलिए ड्रेनेज वाले को ऊपर रखो, सैनिटरी वाले को सबसे नीचे रखो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो सेपरेट सीवेज सिस्टम का मेन एडवांटेज यही होता है कि मेरे पास अब पानी को ट्रीट करने के लिए सिर्फ सिर्फ सैनिटरी सीवेज रह गया, ड्रेनेज वाले सीवेज को मैं डायरेक्टली डिस्पोज कर सकता हूँ कहां पे, सोर्स में। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? यस और नो? हम देख रहे थे कि सेपरेट सीवरेज सिस्टम क्या होता है। सेपरेट सीवरेज सिस्टम आपका वो सीवरेज सिस्टम जहां पे आपने ड्रेनेज को अलग से कैरी किया है और सैनिटरी सीवेज को अलग से कैरी किया हुआ है। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलो यार कहानी समझ में आई सभी को? यस। तो, तो separate sewerage system, it is a, it is a type of sewerage system in which two sep-, two separate sewers are provided, in which directly लिख दें, in which two separate pipes, in which two separate pipes are provided, are provided to carry, to carry क्या कैरी करने के लिए, to carry drainage, drainage and sanitary sewage, drainage and sanitary sewage. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अगली बात हो रही है आपकी कंबाइंड की। अगली बात हो रही है आपकी कंबाइंड की। कंबाइंड का मतलब क्या है, देखो जरा, ये आपके पास ग्राउंड लेवल, ये आपके पास जो आपके पास ट्रीटेड वाटर है जो आप लोग जो है कम्युनिटी में यूज करने के लिए भेज रहे हो।
ट्रीटेड वाटर या रॉ वाटर आप इसको बोल सकते हैं। और ये हो गया आपके पास सीवेज, ये हो गया आपका सीवर्स, ठीक, जिसमें हमने सीवेज कनेक्ट किया है। अब यहाँ पे ये जो पाइप है इसके अंदर आपका ड्रेनेज भी है, इसके अंदर आपका सैनिटरी सीवेज भी है। मतलब ड्रेनेज और सैनिटरी सीवेज को हम लोग कंबाइनली कैरी कर रहे हैं। ड्रेनेज और सैनिटरी सीवेज को हम लोग कंबाइनली कैरी कर रहे हैं, तो ऐसे सिस्टम को हम लोग बोलते हैं कंबाइंड सीवरेज सिस्टम। ऐसे सिस्टम को बोलते हैं हम लोग कंबाइंड सीवरेज सिस्टम। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो आप बोल सकते हैं in which, in which only sewer is provided या only one sewer is provided, only one sewer is provided to carry both, to carry both drainage and, drainage and sanitary, drainage and sanitary sewage, to carry both drainage and sanitary sewage. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? बोलो बात समझ में आई? यस और नो जल्दी से बोलो यार, यस और नो जल्दी से बोलो। ठीक ठीक। अब एक चीज बताओ, अब एक चीज बताओ, <clears throat> आप जो है सेपरेट सीवेज सिस्टम या कंबाइंड सीवेज सिस्टम को अगर मैं कंपेयर करूँ तो कौन सा सीवरेज सिस्टम जो है आपका ज्यादा इकोनॉमिकल निकल के आएगा? चलिए अब ध्यान से सुनो, अब, अब एक एक पॉइंट ध्यान से सुनना, अब एक एक पॉइंट ध्यान से सुनना, ठीक है। <clears throat> देखिए अगर सेपरेट सिस्टम की बात किया जाए, अगर सेपरेट सिस्टम की बात किया जाए, ध्यान से सुनना एक एक पॉइंट को। सेपरेट सीवरेज सिस्टम प्रोवाइड करने के लिए मेरे को दो अलग-अलग पाइप चाहिए, सही बात है, मेरे को दो अलग-अलग पाइप चाहिए, ठीक। वेयर एज अगर मैं कंबाइंड सीवेज की बात करूँ तो मेरे को एक बड़ी सी पाइप चाहिए, सही बात है कि नहीं? सीवेज तो कैरी करना है उसको, तो बहुत बड़ा पाइप चाहिए मेरे को। यस और नो, यस और नो जल्दी से बोलो यार। अब जब मेरे को कंबाइंड सीवरेज सिस्टम प्रोवाइड करना है तो बहुत बड़ा पाइप चाहिए। अब जितना बड़ा पाइप होगा, पाइप ही तो है, उसको ट्रांसपोर्ट करने का खर्चा उतना ज्यादा, जितना बड़ा पाइप होगा उसको ट्रांसपोर्ट करने का खर्चा, खर्चा उतना ज्यादा, पहली बात तो। दूसरी बात, अगर आप ध्यान दो तो ये जो आपका सीवरेज वाला जो पाइप है, जो आपका सीवेज है, ये जो आपका पाइप है जो सीवेज कैरी कर रहा है, इसको आपको ग्राउंड के अंदर लगाना है और सबसे नीचे लगाना है। अब ध्यान से सुनो, जितना बड़ा पाइप होगा उतना ज्यादा आपको नीचे डिगिंग करना पड़ेगा, उतना ज्यादा एक्सकेवेशन करना पड़ेगा, उतना नीचे उसको गाड़ना पड़ेगा। सही बात है, बोलो यार।
तो मतलब खर्चा, एक तो ढोने का खर्चा ज्यादा, दूसरा उसको गाड़ने के लिए भी खर्चा ज्यादा, इसमें कंबाइंड सीवरेज सिस्टम में। ठीक, तीसरी बात, सेपरेट सीवरेज सिस्टम में ध्यान से सुनो, सेपरेट सीवरेज सिस्टम में आपके पास ड्रेनेज अलग है और सैनिटरी अलग है। अगर मैं सेपरेट सीवरेज सिस्टम को देखूं तो सेपरेट सीवरेज सिस्टम में ड्रेनेज वाले वाटर को मैं डायरेक्टली फेंक दूंगा, ड्रेनेज वाले वाटर को मैं डायरेक्टली फेंक दूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ सैनिटरी सीवेज को ट्रीट करूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ सैनिटरी सीवेज को ट्रीट करूंगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? दूसरी बात, जितने भी आपके पाइप हैं वो ग्राउंड के नीचे लगे हुए हैं। दूसरी बात, जितने भी आपके पाइप हैं वो ग्राउंड के नीचे लगे हुए हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब जो भी आपका ट्रीटमेंट प्लांट होता है वो ट्रीटमेंट प्लांट होता है ऊपर। ट्रीटमेंट प्लांट तो ग्राउंड के ऊपर ही होता है, सबने देखा हुआ, सबने देखा हुआ है ना। ट्रीटमेंट प्लांट तो ग्राउंड के ऊपर ही है ना, सही बात है, ऊपर ही दिखता है आपको टैंक वैंक सब कुछ, सही बात है। तो कहीं ना कहीं इसको ग्राउंड से ऊपर लिफ्ट करना पड़ेगा। किसको? सीवेज के जो पानी को नीचे से ऊपर लिफ्ट करना पड़ेगा ट्रीटमेंट प्लांट के लिए। यस नो। सैनिटरी सीवेज की अगर मैं बात करूं तो सैनिटरी सीवेज में, सैनिटरी सीवेज की बात करूं या सेपरेट सिस्टम की बात करूं, ड्रेनेज को हटाने के बाद रिलेटिवली आपके पास सिर्फ और सिर्फ सैनिटरी सीवेज का पानी रह गया जिसको मेरे को लिफ्ट करना है। यस नो। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, है ना? वेयर एज अगर मैं कंबाइंड सीवरेज सिस्टम की बात करूं तो यहां पे पहली बात तो ऊपर सेपरेट में देखो जरा, ट्रीटमेंट का कॉस्ट कम हो जाएगा। पहली बात तो क्यों कम हो जाएगा कॉस्ट? क्योंकि पानी कम है आपके पास, अब कम पानी को ट्रीट करना है क्योंकि ड्रेनेज वाला फेंक रहे हैं, सैनिटरी वाले को ट्रीट करना है। अगर मैं कंबाइंड की बात करूं तो कंबाइंड में ड्रेनेज और सैनिटरी दोनों ही है, तो पानी जितना बढ़ेगा ऑब्वियसली बात है उतना ज्यादा कॉस्ट आपका बढ़ेगा। जितना ज्यादा पानी को ट्रीट करना पड़ेगा उतना ज्यादा आपका कॉस्ट का कॉस्ट का खर्चा खर्चा उतना ज्यादा निकल के आएगा। यस नो, जल्दी से बोलो यार। तो कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट का कॉस्ट कंबाइंड में ज्यादा, सेपरेट में कम, सही बात है। दूसरी बात, सेपरेट सीवेज सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ सैनिटरी सीवेज वाले पानी को आपको लिफ्ट करना है, या आप बोल सकते हैं कि इतना कम पानी होता है रिलेटिवली, रिलेटिवली इतना कम पानी कम होता है कि आप लोग जो है बिना पंप के भी जो है स्लोप आपने प्रोवाइड कर रखा है, बिना पंप के भी वो पानी आपका कहीं ना कहीं प्लांट में आ जाता है। बट अगर मैं कंबाइंड सीवरेज सिस्टम की बात करूं तो huge amount of water is there, और कहीं ना कहीं कंबाइंड सीवरेज सिस्टम को आपने ज्यादा गाड़ रखा है नीचे जमीन में, आपने कंबाइंड सीवरेज सिस्टम को ज्यादा नीचे भी तो गाड़ रखा है, जितना ज्यादा पाइप है उतना नीचे गाड़ोगे, यस और नो? तो जिसके वजह से यहाँ पे पंप्स की भी जरूरत पड़ती है। पंप आ गया तो क्या आ गया, कॉस्ट आ गया। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो इन सब चीजों को ओवरऑल अगर देखा जाए, इन सब चीजों को ओवरऑल अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिकल आपका सेपरेट सीवरेज सिस्टम ही पड़ता है।
इकोनॉमिकल आपका सेपरेट सीवरेज सिस्टम ही पड़ता है। अब ध्यान से सुनो, मैंने बोला इकोनॉमिकल पड़ता है। इकोनॉमिकल पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आप हमेशा सेपरेट सीवरेज सिस्टम ही प्रोवाइड करोगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? जहाँ पर एरिया का कंस्ट्रेंट है आप बोल सकते हैं, जहाँ पे एरिया का कंस्ट्रेंट है वहाँ पे आप लोग कंबाइंड सीवरेज सिस्टम ही प्रेफर करोगे, ठीक है कि नहीं है? जरूरी नहीं है कि इकोनॉमिकल है तो हमेशा सेपरेट सीवरेज सिस्टम ही आप लोग प्रेफर करोगे, और भी बहुत सारे कंडीशंस हैं जो आपको देखने पड़ेंगे, तब जाके आप लोग जो है सिस्टम को आप लोग कौन सा सिस्टम आपने प्रोवाइड करना है उसके मुताबिक आप लोग प्रोवाइड करोगे। हाँ, इकोनॉमी के पॉइंट से देखो तो सेपरेट सीवरेज सिस्टम आपका बेटर निकल गया। यहाँ तक बात समझ में आई सभी को? बोलो यार यस और नो। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। यस, अब देखो, <clears throat> अब कंबाइंड सीवरेज सिस्टम की एक और अगर आप ड्रॉबैक भी देखना चाहें, ड्रॉबैक भी बोल सकते हैं। क्या है कंबाइंड सीवरेज सिस्टम का? क्योंकि कंबाइंड सीवरेज सिस्टम में आपका ड्रेनेज का वाटर भी है, और एक चीज बताओ, ड्रेनेज का वाटर सीजनल होता है, बारिश हो गया बहुत ज्यादा हो गया, बारिश नहीं हो गया नहीं हो गया। मान लो बारिश बहुत ज्यादा हो गई और आपका जो है बरसात में तो अभी सी बात है इंडिया में मानसून होता है तो मानसून का पानी बहुत ज्यादा आता है, सही बात है कि नहीं है? अब मानसून आ गया, पानी बहुत ज्यादा आ गया, अगर आपने कंबाइंड सीवरेज सिस्टम लगाया है, अगर आपने कंबाइंड सीवरेज सिस्टम लगाया है, इन केस अगर वो सिस्टम आपका फेल हो गया तो कंबाइंड सीवरेज सिस्टम लगाया तो बताओ जरा ड्रेनेज के साथ साथ इसके साथ क्या जुड़ा हुआ है? इसके साथ सैनिटरी सीवेज भी जुड़ा हुआ है। सैनिटरी सीवेज में क्या है बेटा? ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है, ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा है तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ज्यादा है, आपको बीमारी होने के चांसेस ज्यादा है। अगर ऐसा पानी भर जाएगा शहर में तो इनसैनिटरी कंडीशंस वहाँ पे डेवलप हो जाएगी। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? दूसरी ओर अगर आपने कंबाइंड सेपरेट सीवरेज सिस्टम लगा रखा है, पानी ज्यादा हो गया, ड्रेनेज का पानी अगर बाहर भी गिर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है भैया, कोई दिक्कत नहीं, वैसे भी तो पानी पानी पड़ के नीचे गिर ही रहा है वो पानी। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो आप बोल सकते हैं कि सेपरेट सेपरेट सीवरेज सिस्टम से आपका इनसैनिटरी कंडीशन नहीं डेवलप होता है, बट कंबाइंड सीवरेज सिस्टम से आपका इनसैनिटरी कंडीशंस भी डेवलप हो सकती हैं। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? आगे देखो, अब आगे देखो, आगे क्या होता है। अब देखो तीसरा सिस्टम भी होता है एक, ध्यान से सुनो, एक और सिस्टम होता है। अच्छा, सेपरेट में किसी को किसी को कंफ्यूजन, सेपरेट में किसी को कंफ्यूजन, कंबाइंड में किसी को कंफ्यूजन, कंबाइंड में किसी को कंफ्यूजन है? बोलो यार, सेपरेट में कंफ्यूजन है? नहीं है। कंबाइंड में कंफ्यूजन है? नहीं है, नहीं है। अब सुनो जरा बात, अब सुनो कहानी, बहुत ही बढ़िया कहानी है आपके लिए, बहुत ही बढ़िया कहानी है आपके लिए। देखो <clears throat> एक और सीवरेज सिस्टम आपका होता है जिसको हम लोग बोलते हैं पार्शियल सेपरेट सीवरेज सिस्टम। क्या बोला मैंने? क्या बोला मैंने? ध्यान से सुनो, क्या बोला मैंने? Partial separate separate sewerage sewerage system, partial separate sewerage system, partially separate है। पार्शियली सेपरेट का मतलब सर हम लोग कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। क्या गड़बड़ कर रहे हैं सर? हम लोग थोड़ा बहुत ड्रेनेज का पानी, या बोल सकते हैं थोड़ा बहुत ड्रेनेज का पानी हम लोग क्या कर रहे हैं, डोमेस्टिक सीवेज में, या आप बोल सकते हैं कि सैनिटरी सीवेज में मिक्स कर रहे हैं। क्या बोला मैंने? पार्शियल सीवरेज सिस्टम वो सिस्टम है जहां पे आप लोग थोड़ा बहुत कौन सा पानी, ड्रेनेज का पानी जो है वो आप लोग जो है सैनिटरी सीवेज में मिक्स कर रहे हैं। क्या बोला मैंने? It is a type of system in which कुछ portion of water, some portion of water या some portion of drain water is allowed to get mixed with sanitary sewage. कुछ जो पानी आपका होता है ड्रेनेज का, उसको हम लोग सैनिटरी सीवेज में मिक्स करते हैं। अब कौन से एरिया का पानी होता है वो, ध्यान से सुनो, अब ध्यान से सुनो, ये भी हम लोग पिक्टोरियल तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। ये आपका घर है, ठीक है, ये आपका घर है, ये रहा घर का बरामदा, कोर्टयार्ड, सही बात है, ये रहा घर का बरामदा, नीचे से आपकी पाइपें आ रही हैं, ठीक, नीचे से आपकी पाइपें आ रही हैं लाइक दिस, जहां पे आपका वाटर सप्लाई चला हुआ है, मस्त तरीके से फ्रेश वाटर मिल रहा है आपको। अब उसके नीचे आपके पास है ड्रेनेज वाला वाटर पाइप, इसके नीचे है आपके पास कौन सा, <clears throat> सैनिटरी सीवेज का पाइप। अ, ये है आपके पास रॉ वाटर, ये है आपके पास अ, कौन सा ड्रेनेज और रन ऑफ वाला पाइप, और ये है आपका कौन सा, कौन सा ये सैनिटरी वाला पाइप, सैनिटरी सीवेज। ठीक, ध्यान सुनना, हो गई यहाँ पे आपके एरिया में बारिश, ठीक, बारिश होने से क्या होगा? बारिश होने से कुछ वाटर आपके छत पे इकट्ठा होगा, कुछ वाटर आपके बरामदा या कोर्टयार्ड जिसको हम लोग बोलते हैं उसमें इकट्ठा हो जाएगा। बोलो सही बात है? हाँ जी बोलो यार, ठीक है कि नहीं है? कुछ वाटर आपको पता है, पता है कि यहाँ पे, अ, ग्राउंड में भी इकट्ठा हो रहा है, सही बात है।
अब जो वाटर, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, जो वाटर आपका छत पे इकट्ठा हो रहा है, जो वाटर आपका छत पे इकट्ठा हो रहा है, उस वाटर को, उस वाटर को हम डोमेस्टिक सीवेज के साथ मिक्स करके सैनिटरी सीवेज पे लगाएँगे। जो वाटर आपको आपके कोर्टयार्ड में या आपके बरामदे में इकट्ठा हो रहा है, उसको भी आप लोग जो है डोमेस्टिक सीवेज के साथ मिक्स करके कहाँ पे लगाएँगे, सैनिटरी सीवेज में लगाएँगे। दूसरी ओर आप देख सकते हैं ये वाटर जो जमीन पे इकट्ठा हो रहा है ये आपका जाएगा ड्रेनेज में। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो मतलब घर के छत से और घर का जो बरामदा है, कोर्टयार्ड है, इसके पानी को हम लोग डोमेस्टिक वाटर के साथ मिक्स करके या डोमेस्टिक सीवेज के साथ मिक्स करके सैनिटरी सीवेज में जब हम लोग ऐड करवाते हैं तो ऐसे सिस्टम को हम लोग बोलते हैं partial separate, partial separate sewerage system, जहाँ पे हम लोग कुछ ड्रेनेज के पानी को सैनिटरी सीवेज में ऐड कर रहे हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यस और नो जल्दी से बोलो यार, is this clear to everyone? क्या ये बात समझ में आई सभी को? ठीक है। अब ये जो पीली वाली लाइन है ना, ये, ये जो पाइप है, इस पाइप के अंदर दो चीजें हैं। क्या क्या दो चीजें हैं भाई? क्या क्या दो चीजें हैं? इसमें आपके पास ड्रेनेज है, कौन सा ड्रेनेज है? छत का ड्रेनेज है, प्लस डोमेस्टिक, प्लस डोमेस्टिक, सही बात है। यहाँ पे इस वाले पाइप में भी दो चीजें हैं, कौन कौन सी चीजें हैं? कौन कौन सी चीजें हैं? कौन कौन सी चीजें हैं? यहाँ पे डोमेस्टिक है, डोमेस्टिक सीवेज है, और साथ के साथ क्या है बेटा इसमें? साथ के साथ बरामदे का ड्रेनेज है, साथ के साथ बरामदे का ड्रेनेज है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और एक जो लाल पाइप नीचे जा रही है ना, इसमें सिर्फ और सिर्फ ड्रेनेज का पानी है, इसमें सिर्फ और सिर्फ ड्रेनेज का पानी है जो जमीन से आ रहा है, जो जमीन पे, जमीन के ऊपर, अ, रन ऑफ कर रहा है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? हाँ जी, तो आप बोल सकते हैं पार्शियल सेपरेट सीवरेज सिस्टम क्या है, in which, in which particular portion of, in which particular portion of drainage is allowed, particular portion of drainage is allowed, drainage is allowed to get mixed with, to get mixed with, to get mixed with sanitary sewage, to get mixed with sanitary sewage. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? और कौन से वाले पानी को अलाउ करोगे? That is, that is drainage obtained from roof, drainage obtained from roof, roof and paved courtyard, and paved courtyard.
बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक, जनरली ऐसे टाइप का ये जो पार्शियल सेपरेट सीवरेज सिस्टम है ये आपका सूटेबल होता है सिटीज के लिए। किसके लिए? सिटीज के लिए आपका जनरली सूटेबल होता है। सही बात है कि नहीं? क्योंकि यहाँ पे ड्रेनेज की फैसिलिटी ऐसा आपको थोड़ा सा दिक्कत करेगी, ड्रेनेज की वजह से चोकिंग चोकिंग होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ठीक है, जनरली कई जगह देखा भी गया है सिटीज में जो है कंबाइंड सिस्टम भी लगाया जाता है ड्यू टू लेस अवेलेबिलिटी। ठीक है, तो इस तरीके से बोलो बात समझ में आ रही है? तो तीनों सीवरेज सिस्टम सबको समझ में आया? तीनों सीवरेज सिस्टम सबको समझ में आया? यहाँ तक जो भी पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं, क्या ये सारे पॉइंट सबको क्लियर हुए? अरे लाइन ही तो ड्रॉ करनी थी इसमें। चलिए देखिए अब आगे देखिए, देखिए अब आगे देखिए, देखिए तो अगर मैं बात करूँ सीवेज की, अगर मैं बात करूँ सीवेज की या वेस्ट वाटर की, अब ये वेस्ट वाटर, वेस्ट वाटर कब जनरेट हो रहा था? वेस्ट वाटर आपका जो है, वेस्ट वाटर आपका जो है तब जनरेट हो रहा था जब आप लोग पानी को कम्युनिटी में सप्लाई कर रहे थे। या सुनो, पानी को कम्युनिटी में सप्लाई कितना कर रहे थे? जितना आपका वाटर डिमांड होगा उतना ही आप लोग क्या करेंगे, सप्लाई करेंगे। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब जितना पानी आपने सप्लाई किया है, जितना पानी आपने सप्लाई किया है, ऑन एन एवरेज 80% वाटर जो है वो आपका कन्वर्ट हो जाता है सीवरेज में। कितना परसेंट? 80% वाटर जो है आपका सीवेज में कन्वर्ट हो जाता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो सर ये 20% पानी कहाँ गया? 20% पानी आपका जो है या तो आपने कंज्यूम कर लिया है या तो आपने वो पानी लॉस कर दिया है, या तो वो पानी आपका लॉस हो गया। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? जनरली ऑन एन एवरेज 80% पानी जो आप लोग सप्लाई करते हो, जो भी आपने पानी सप्लाई किया है उसका 80% ही सीवेज बन के बाहर आता है। 20 से 30% पानी या तो आपने कंज्यूम कर लिया होता है या तो आपने उसको, या तो वो आपके लॉस हो गया होगा, कहीं पे भी लॉस हो गया, लीकेज हो गया। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो ध्यान रखना अबाउट, ध्यान रखना about, about 80%, about 80% of water, about 80% of water being supplied, being supplied into community, into community, into community gets converted, gets converted into gets converted into sewage. 80% पानी जो है आपका सीवेज में कन्वर्ट होता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? ठीक, रेस्ट ऑफ 20 टू 30% जो होगा, either we consume, either we have consumed, consumed और या तो लॉसेज आपके हुए। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये जो डाटा है, ये डाटा कोई एग्जैक्ट डाटा नहीं है। हो सकता है कम कंज्यूम कर लिया, 90% कन्वर्ट हो गया, हो सकता है 70% हो सकता है, बट ऑन एन एवरेज 80% हम लोग लेकर चलते हैं। अब देखो जरा, ये डाटा इंपॉर्टेंट होता है आपके न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। आपके न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बोलेगा आपने इतना परसेंट इतना वाटर आपने सप्लाई कर दिया है, आपको वो नहीं बता रहा है कि कितना परसेंट वाटर आपका सीवेज में कन्वर्ट हुआ है, ठीक है कि नहीं है। अगर क्वेश्चन नहीं बता रहा है तो आप ये मानेंगे कि जितना वाटर आपने सप्लाई किया है उसका 80% सीवेज बनेगा। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर आपको डाटा दे रखा हुआ है क्वेश्चन में फिर तो डायरेक्टली वो यूज करेंगे, अगर नहीं डाटा दे रखा है तो आप लोग जितना पानी सप्लाई कर रहे हो उसका 80% को सीवेज मान के फिर आप लोग सॉल्व करोगे। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? तो ये आपके न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक, ऑन एन एवरेज। दूसरी बात, दूसरी बात एक और चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो अभी हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक। क्या इंपॉर्टेंट बात है? अगर मैं सीवेज की बात करूं, अगर मैं सीवेज की बात करूं तो जनरली आप शुरू से देखते हुए आ रहे होंगे, तो मैंने क्या बोला था, लिक्विड वेस्ट प्लस वाटर। मैंने क्या बोला था, लिक्विड वेस्ट प्लस वाटर। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम लोग सीवेज की बात करेंगे, कहीं ना कहीं सीवेज पूरा का पूरा आपका लिक्विड वेस्ट ही होता है। सीवेज पूरा का पूरा आपका लिक्विड वेस्ट ही होता है। लिक्विड वेस्ट का मतलब यहाँ पे अगर मैं सीवेज के एक सैंपल को ले लूं तो सीवेज के सैंपल में 99.9% आपका वाटर निकल के आता है, सॉलिड आपका आता है लेस देन 0.1%, 0.1% से भी कम आपका जो है सॉलिड्स के परसेंटेज निकल के आते हैं। तो इसका मतलब सीवेज पूरा का पूरा पानी है और कुछ नहीं है। बोलो बात समझ में आई? तो मैंने क्या कहा कि अगर मैं सीवेज की बात करूं, अगर मैं सीवेज की बात करूं तो sewage is, sewage is more than, more than 99.9% water and, and less than 0.1% of solid and less than 0.1% solid. बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? इसको समझने के लिए, इसको समझने के लिए कुछ एक्सपेरिमेंटल डाटा भी है हमारे पास। क्या डाटा है, ध्यान से सुनो। अगर मैं 100 केजी का सीवेज का सैंपल इकट्ठा करूं, कितना? अगर मैं 100 केजी का सच दैट, सच दैट 100 नहीं 1000 केजी का, if, if 1000 KG sample, If thousand KG sample of sewage of sewage of sewage एक minute, if thousand KG of sewage sample is considered, thousand KG sample of sewage is considered considered it consists only it consists only 0.45 kg of total solid. अब बात को समझो जरा, अब बात को समझो जरा। कहने का मतलब ये है कि अगर मैं हजार केजी सीवेज का सैंपल लेता हूं, अगर मैं हजार केजी सीवेज का सैंपल लेता हूं तो इसमें से सिर्फ 0.45 केजी ही क्या होगा, सॉलिड होगा। इसमें से सिर्फ 0.45 केजी ही क्या होगा, सॉलिड होगा। आप देख सकते हैं कि सॉलिड का परसेंटेज अगर मैं निकालूं पॉइंट पॉइंट वन परसेंट से भी कम आएगा। देखो कितना आ रहा है परसेंटेज, आई थिंक परसेंटेज आएगा 0.45 divided by thousand into hundred, percentage will be 0.045 which is less than 0.1 और नॉट। यस और नो? हाँ जी बोलो यार। तो 0.045 आ रहा है ना, है ना। तो अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं 0.1% से भी कम सॉलिड इसके अंदर है, तो कहीं ना कहीं आपका जो सीवेज है वो पूरा का पूरा पानी ही होता है और कुछ नहीं होता है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस और नो जल्दी से बोलो यार, हाँ कि ना। अब देखो जरा इसके अंदर कुछ और पैरामीटर्स भी हैं। अब इसके अंदर कुछ और पैरामीटर्स भी हैं। क्या पैरामीटर्स हैं? अगर मैं ये जो 0.45 केजी की अगर मैं बात करूं, अगर मैं ये जो 0.45 केजी सॉलिड्स की अगर मैं बात करूं, तो ये जो सॉलिड्स जो होते हैं इन सॉलिड्स को भी थोड़ा सा हम लोग बाइफर्गेट करेंगे। कैसे? 45% जो होता है इसके अंदर, ये सॉलिड जो है इसमें 45% आपके जो ऑर्गेनिक होते हैं, ऑर्गेनिक सॉलिड होगा, ठीक, और 55% जो होगा वो आपका इनऑर्गेनिक सॉलिड होगा। 45% आपका ऑर्गेनिक सॉलिड होता है और 55% आपका इनऑर्गेनिक सॉलिड होता है। अगर आप ध्यान से देखो तो सीवेज के अंदर ऑर्गेनिक सॉलिड जो है या ऑर्गेनिक जो आपका मैटर है उसका परसेंटेज देखो लगभग लगभग कितना है सॉलिड का, 45% ऑर्गेनिक सॉलिड। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? Which is a huge amount, which is a huge amount. बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही?
बोलो यस और नो, बात क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है? यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि अगर मैं सीवेज के सॉलिड का नेचर देखूं, सीवेज में जो सॉलिड प्रेजेंट है उनका मैं नेचर देखूं तो 45% सॉलिड आपके ऑर्गेनिक नेचर के होंगे, 55% आपके इनऑर्गेनिक नेचर के होंगे। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? दूसरी ओर, दूसरी ओर अगर मैं, अगर मैं, ये तो आपके पास नेचर था, अगर ये तो आपके पास क्या था बेटा, ये तो आपके पास नेचर था। अगर मैं टाइप्स ऑफ सॉलिड की बात करूं, अगर मैं टाइप्स ऑफ सॉलिड की बात करूं, जैसे आपका टोटल जो आपका सॉलिड निकल के आया, आपका जो ये टोटल सॉलिड निकल के आया वो कितना निकल के आया, टोटल सॉलिड आपका 0.45 था, टोटल सॉलिड जो आपका 0.45 था। इनमें से, इनमें से फर्दर तीन टाइप के सॉलिड्स आपको देखने को मिलते हैं। ये आपके तीन टाइप के सॉलिड होते हैं। कौन-कौन से तीन टाइप के सॉलिड होंगे देखो जरा, देखिए एक होता है आपके पास dissolved solid, one of them is your dissolved solid, dissolved solid, ठीक। एक होता है आपके पास सस्पेंडेड सॉलिड, एक होता है आपके पास सस्पेंडेड सॉलिड, ठीक। एक होता है आपके पास सेटलेबल सॉलिड, एक होता है आपके पास सेटलेबल सॉलिड, ठीक है जी। डिसॉल्व सॉलिड वो सॉलिड, डिसॉल्व सॉलिड वो सॉलिड जो पानी के अंदर घुले हुए होंगे, जो घुले हुए होंगे उनको डिसॉल्व सॉलिड ही बोलते हैं। यस और नो जल्दी से बोलो यार, जो घुले हुए होंगे उनको क्या बोलेंगे, डिसॉल्व सॉलिड। डिसॉल्व सॉलिड की परसेंटेज की बात करूं तो लगभग 50% आपका डिसॉल्व सॉलिड होता है। टोटल सॉलिड का 50% डिसॉल्व सॉलिड, 25% आपका जो होगा सस्पेंडेड सॉलिड और 25% होता है आपके पास सेटलेबल सॉलिड। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? अब ये सेटलेबल सॉलिड, डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड तो सभी समझते हैं। सस्पेंडेड सॉलिड ऐसे सॉलिड जो आपको आराम से नीचे सेटल, जो आपको आराम से जो है अलग से, जिनको आराम से आप लोग अलग कर सकते हैं, उनको बोलते हैं हम लोग सस्पेंडेड सॉलिड। बोलो बात, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? जो कि सस्पेंशन में प्रेजेंट होंगे पानी के, जो कि सस्पेंशन में प्रेजेंट होंगे पानी के, बिल्कुल दिख रहा होगा आपको ये सस्पेंडेड सॉलिड। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब बात आती है सेटलेबल सॉलिड्स की, अब बात आती है सेटलेबल सॉलिड्स की। नया टर्म है आपका ये, ये सेटलेबल सॉलिड आपका नया टर्म है। बोलो यार सुनो, अगर मैं सेटलेबल सॉलिड्स की बात करूं तो सेटलेबल सॉलिड्स आपके वो सॉलिड होते हैं जिनकी सेटल होने की टेंडेंसी ज्यादा होती है, जिनकी सेटल होने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड कैसे निकालते हैं, ये तो हमने पूरा का पूरा जो है वाटर ट्रीटमेंट में हमने पूरा सीखा था। बोलो याद है कि नहीं है? बोलो याद है कि नहीं है? डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड कैसे निकालेंगे, ये हमने वाटर ट्रीटमेंट में सीखा था। कोई बताएगा कैसे निकालते हैं हम लोग डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड? कोई बताएगा डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं? डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, कोई बताएगा? डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड कैसे फाइंड आउट करते थे हम लोग, कोई बताएगा? जल्दी से बोलो, डिसॉल्व सॉलिड और सस्पेंडेड सॉलिड कैसे फाइंड आउट करते थे?
हाँ जी, आप लोग सैंपल लेते थे पानी का, उसको एक मेम्ब्रेन के ऊपर लगा देते थे, या सुनो जल्दी से बोलो, कुछ ऐसे किया था हमने, जो भी आया ये आपका सस्पेंडेड सॉलिड आया है ना, और जो आपके पास नीचे गया वो डिजॉल्व सॉलिड आया। फर्दर ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक करने के लिए आप लोग टेम्परेचर देते थे, है ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रेवियोमीटर टेक्निक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रेवियोमीटर टेक्निक। या सुनो जल्दी से बोलो, ठीक, वही बात हो गई। अब, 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 अब अगर मैं बात करूं सेटलेबल सॉलिड की, नया टर्म आया सेटलेबल सॉलिड। सेटलेबल सॉलिड आप लोग कैसे निकालते हो, सेटलेबल सॉलिड आप लोग कैसे निकालते हो? सबसे पहले तो मेरे को सेटलेबल सॉलिड पता होना चाहिए, ठीक है। सेटलेबल सॉलिड, सेटलेबल सॉलिड आपके वो solid which are allowed to, which are allowed to, या आप बोल सकते हैं which have higher tendency of settlement, which have higher tendency of settlement, जिनकी सेटलमेंट होने की टेंडेंसी, टेंडेंसी ज्यादा होती है, हायर टेंडेंसी ऑफ सेटलमेंट। अब ये सेटलेबल सॉलिड हम लोग कैसे निकालते हैं? ये सेटलेबल सॉलिड हम लोग निकालते हैं एक टेस्ट परफॉर्म करके। सेटलेबल सॉलिड हम लोग निकालते हैं एक टेस्ट परफॉर्म करके। वो जो टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं, वो जो टेस्ट हम लोग जो परफॉर्म करते हैं, वो हम लोग जो है एक, एक कोन में परफॉर्म करते हैं, जिस कोन का नाम होता है इमोफ कोन, जिस कोन का नाम होता है इमोफ कोन। इमोफ कोन ये आपके पास इस टाइप का एक कोन होता है जिसको हम लोग इमोफ कोन बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? This type of cone is called Imhoff cone, है ना। इस इमोफ कोन में क्या होता है, यहाँ पे आपकी ग्रेजुएशंस लगी होती हैं जो कि आपको हाइट मेजर करके देगी या वॉल्यूम मेजर करके देगी बेसिकली, ठीक है। इस इमोफ कोन में आप लोग क्या करोगे, इस इमोफ कोन में आप लोग जो है आपका जो सीवेज का सैंपल है उसको कलेक्ट करके रख दोगे। आपका जो सीवेज का सैंपल है उसको कलेक्ट करके रखोगे। अब सीवेज के सैंपल में कुछ सॉलिड आपके ऐसे होंगे जो आपके सेटल कर सकते हैं, जो आपके सेटल कर सकते हैं। बोलो सही बात है कि नहीं है? अब कितने देर तक रखोगे इस इमोफ कोन में आप लोग इस सैंपल को रखोगे दो घंटे तक। कितने घंटे तक? दो घंटे तक। आफ्टर टू आवर्स आपको क्या देखने को मिलेगा, ये जो को, ये जो कोन है, इस कोन के यहाँ पे, इस कोन के ये जो आपका वर्टेक्स वाला पॉइंट है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कुछ सॉलिड्स इकट्ठे हो गए होंगे। इस सॉलिड्स का हम लोग क्या करेंगे, हाइट मेजर करेंगे। इस सॉलिड्स का क्या करेंगे हम लोग, हाइट मेजर करेंगे। अच्छा, हाइट मेजर तो तब हाइट मेजर इसलिए करेंगे क्योंकि ये आपको कॉन्सेंट्रेशन बताएगा कि कितना सॉलिड आपका प्रेजेंट है, कितना सेटलेबल सॉलिड आपका प्रेजेंट है। दूसरी बात, ये जो सेटल हुआ हुआ सॉलिड है जो आपका कोन के यहाँ पे वर्टेक्स वाले पॉइंट पे इकट्ठे हो गए, इन्हीं सॉलिड्स को बोलते हैं हम लोग सेटलेबल सॉलिड, इन्हीं सॉलिड्स को बोलते हैं सेटलेबल सॉलिड। अब ध्यान सुनो, ये जो कोन है, इस कोन का जो हाइट है, इस हाइट को हमने कैलिब्रेट करके रखा होता है कंसंट्रेशन के साथ।
मतलब कहने का मतलब है अगर यहाँ से आप लोग हाइट को रीड करोगे, ये आपको बेसिकली हाइट नहीं बता रहा है, ये बेसिकली आपको कंसंट्रेशन बताएगा। मतलब आप बोल सकते हैं कि इस कोन का हमने कैलिब्रेशन करके रखा होता है, ये कोन आपका कैलिब्रेटेड कोन होता है। कैसा कोन होता है आपका? ये कैलिब्रेटेड कोन होता है। मतलब यहाँ पे आप रीडिंग तो हाइट की करोगे, बट उस हाइट को हमने कंसंट्रेशन के टर्म्स में कैलिब्रेशन करके रखा हुआ है, तो आप लोग डायरेक्टली कंसंट्रेशन को रिपोर्ट करते हैं कि इस सैंपल के अंदर कितना आपका सेटलेबल सॉलिड की कंसंट्रेशन प्रेजेंट है। बोलो बात समझ में आई या सुनो? हाँ जी, पूरी कहानी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो यहाँ से सवाल है, क्या सवाल है? सेटलेबल सॉलिड कौन से तरीके से निकालते हैं? सेटलेबल सॉलिड हम लोग निकालेंगे इमॉफ कोन से। किससे निकालेंगे हम लोग? इमॉफ कोन से। अब ध्यान से सुनो, सेटलेबल सॉलिड्स हम लोग किसको बोलते हैं? सेटलेबल सॉलिड्स हम लोग उसको बोलते हैं अगर मैं इमॉफ कोन में एक सीवेज का सैंपल लगा दूँ और उसको दो घंटे तक, दो घंटे तक ऐसे ही रखूँ, जो सॉलिड इमॉफ कोन में मेरे को स्टैंड होते हुए देखने को मिलेंगे, ऐसे सॉलिड्स को हम लोग सेटलेबल सॉलिड बोलते हैं। ऐसे सॉलिड को हम लोग सेटलेबल सॉलिड बोलते हैं। किसी को कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत? मैंने क्या बोला, if, if the sample of sewage, if the sample of sewage, if the sample of sewage is allowed to stand, if the sample of sewage is allowed to stand, is allowed to stand in Imhoff cone, in Imhoff cone, in Imhoff cone for 2 hours, for 2 hours, the amount of solid, the amount of solids settled in it, settled in it, termed as settleable solids, termed as settleable solids. इसको हम लोग सेटलेबल सॉलिड्स बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस और नो जल्दी से बोलो यार। यहाँ तक बात क्लियर हुई सभी को? यहाँ तक सभी को बात क्लियर हुई? तो ये जो टर्म्स हमने डिस्कस किए हैं, is this clear to everyone? Yes और नो जल्दी से बोलो। ठीक है, चलिए इसको नोट करिए यहाँ तक, फिर आगे बढ़ते हैं। इसको नोट करिए यहाँ तक, आगे बढ़ते हैं फिर। Write down up to this point.
देखिए नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट <clears throat> देखिए, अब जब हम लोग सीवेज की बात कर रहे हैं, जब हम लोग सीवेज की बात कर रहे हैं तो आपने देखा, आपने देखा कि सीवेज की जब हम बात कर रहे हैं तो टोटल सॉलिड इसमें कितने हैं, टोटल सॉलिड इसमें 0.1% से भी कम है, बट जो टोटल सॉलिड प्रेजेंट है उसमें ऑर्गेनिक मैटर जो है 45% है और इनऑर्गेनिक मैटर 55% है। आप देख सकते हैं कि ऑर्गेनिक मैटर 45% है। अगर मैं ऑर्गेनिक मैटर के अमाउंट की बात करूं तो this is the huge amount, बहुत सारा अमाउंट आपको जो है ऑर्गेनिक मैटर का आपको जनरली देखने को मिल रहा है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? या सुनो, <clears throat> यस, तो इसीलिए, इसीलिए जब हम लोग बात करते हैं सीवेज की, तो सीवेज में प्राइम इंप्योरिटी जो आपका होता है वो आपका ऑर्गेनिक मैटर होता है। Prime impurity of sewage is organic matter. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो जो मेजर इंप्योरिटी होता है सीवेज के अंदर, that is your organic matter. तो prime impurity, prime impurities of sewage, of sewage is organic, is organic matter that can be either biodegradable, that can be either biodegradable and या और non biodegradable, non biodegradable. ठीक, अब देखो यार <clears throat> मैंने क्या कहा कि प्राइम इंप्योरिटी जो है किसकी, सीवेज की, सीवेज की जो इंप्योरिटी है प्राइम इंप्योरिटी, वो आपकी ऑर्गेनिक मैटर है। ऑर्गेनिक मैटर आपकी बायोडिग्रेडेबल भी होती है और नॉन बायोडिग्रेडेबल भी होती है। अब इसको समझने के लिए आपको पूरा प्रोसेस ऑर्गेनिक मैटर का रिकॉल करने की जरूरत है। क्यों? अब रिकॉल क्यों बोला मैंने? रिकॉल इसलिए बोला क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर की पूरी कहानी हमने वाटर ट्रीटमेंट में भी समझ रखी थी, अगर आपको याद होगा तो। वाटर ट्रीटमेंट में हमने पूरी कहानी जो है ऑर्गेनिक मैटर की समझ रखी थी। हमने वहां पे ये भी समझा था कि बायोडिग्रेडेबल क्या होता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होता है। मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। <clears throat> सुनो जरा, सुनो जरा। <clears throat> सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक, this is your micro organism, है ना। ध्यान से सुनो अब, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करता है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करता है, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन का यूज करते हुए, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन का यूज करते हुए ये क्या करता है, ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज करता है। ऑर्गेनिक मैटर आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका बायोडिग्रेडेबल, एक होता है नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल आपके पास वो ऑर्गेनिक मैटर, वो ऑर्गेनिक मैटर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आराम से जिसकी डिकम्पोजिशन कर सकता है। नॉन बायोडिग्रेडेबल वो जिसकी डिकम्पोजिशन नहीं होती है, जिसकी डिकम्पोजिशन जो है ऑर्गेनिक मैटर नहीं कर सकता है, उसको बोलते हैं हम लोग नॉन बायोडिग्रेडेबल। बोलो बात समझ में आई या सुनो, बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? मैंने क्या बोला, <clears throat> ध्यान से सुनो अब, मैंने क्या बोला, ऑर्गेनिक मैटर आपके दो टाइप के होते हैं, दैट इज बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर वो जिसको, जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आराम से डीकंपोज कर सकता है, जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन के प्रेजेंस में आराम से डीकंपोज कर सकता है, ठीक, उसको बोलते हैं हम लोग बायोडिग्रेडेबल। ठीक है, जिसको आप या तो ऐसे समझ लो, जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म खाता है वो होता है बायो, बायोडिग्रेडेबल, सही बात है। दूसरी बात, नॉन बायोडिग्रेडेबल वो जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म डीकंपोज नहीं कर पाता है, उसको बोलते हैं हम लोग नॉन बायोडिग्रेडेबल। बोलो यहाँ तक बात क्लियर हो कि नहीं? अब मैं बात कर रहा हूं बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर की, क्योंकि बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करेगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज करेगा। माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इसको खाने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है, ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। तो ऑक्सीजन का यूज करते हुए ये बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम करता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अब ये बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर का क्या चीज कंज्यूम करता है, इसके अंदर जो कार्बन होता है ना, वो, वो उसके अंदर जो कार्बन प्रेजेंट होता है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का खाना होता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो मतलब बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर से माइक्रो ऑर्गेनिज्म कार्बन को निकालेगा, कार्बन को निकालने के बाद इससे, इससे, इससे क्या बनता है, इससे एक चीज आपकी रिलीज होती है, कार्बन को खा जाएगा, बचा हुआ चीज जो आपका जो होता है उसको बोलते हैं हम लोग बायोमास। बचा हुआ चीज जो होता है या बचा हुई जो बची हुई जो गैसेस होती है उसको हम लोग बोलते हैं बायोमास। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? ये पूरा प्रोसेस समझ में आया कि नहीं आया?
ठीक, तो मैंने क्या बोला, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन का यूज करते हुए बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम करता है। बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर से जो कार्बन है वो इसके लिए फूड होता है। कार्बन को यहाँ से निकाल देगा, उसको खा लेगा, बचा हुआ जो होता है उसको हम लोग बायोमास बोलते हैं। गैसेस में कन्वर्ट होता है बचा हुआ, उसको हम लोग बायोमास बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला, ऑर्गेनिक मैटर कौन सा ऑर्गेनिक मैटर है? Biodegradable organic matter. Biodegradable organic matter को खाने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किस चीज की जरूरत है? ऑक्सीजन की जरूरत है। किस चीज की जरूरत है? ऑक्सीजन की जरूरत है। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? अब अगर मैं इस ऑक्सीजन की स्टोरी की बात करूं, अब बहुत ध्यान से सुनेंगे सारे, अगर मैं इस ऑक्सीजन की बात करूं तो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो होता है वो आपके दो फॉर्म में प्रेजेंट होता है। ऑक्सीजन आपके दो फॉर्म में प्रेजेंट होता है पानी के अंदर या सीवेज के अंदर। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? एक होता है आपके पास डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, एक होता है आपके पास डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो पानी के अंदर घुला हुआ आपको मिलेगा। एक होता है आपका मॉलिक्यूलर बॉन्डेड ऑक्सीजन जो आपके पानी के अंदर किसी भी, अ, कंपोनेंट के अंदर जुड़े हुए फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? मैंने क्या बोला, ऑक्सीजन आपका दो टाइप का होता है। एक होता है आपके पास डिसॉल्व्ड फॉर्म में जो इजीली अवेलेबल होता है, एक होता है आपके पास कंबाइंड फॉर्म में, एक होता है आपके पास कंबाइंड फॉर्म में, मॉलिक्यूलर बॉन्डेड फॉर्म में, किसी, किसी आप बोल सकते हैं किसी प्रोडक्ट के साथ या किसी चीज के साथ जुड़ा हुआ ऑक्सीजन। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? एक होता है डिसॉल्व फॉर्म में, एक होता है आपका कंबाइंड फॉर्म में। ठीक है, ये कंबाइंड फॉर्म में ऑक्सीजन वो ऑक्सीजन जो किसी भी चीज के साथ जुड़ा हुआ होगा। सही बात है। अब ध्यान सुनो, अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर micro organism, micro, micro organism oxygen कौन सा यूज करेगा? जो सीवेज वाले पानी में ऑक्सीजन होगा उसी को यूज करेगा। ध्यान सुनो, अब ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, अगर ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को यूज करते हुए बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को कंज्यूम करता है, तो ऐसे, तो ऐसे डिकम्पोजिशन को हम लोग बोलते हैं एरोबिक डिकम्पोजिशन। ऐसे डिकम्पोजिशन को बोलते हैं हम लोग एरोबिक डिकम्पोजिशन। एरोबिक डिकम्पोजिशन वो डिकम्पोजिशन जहां पे micro organism in the presence of oxygen क्या करके देगा आपको, डिकम्पोजिशन करके देगा, उसको बोलते हैं हम लोग एरोबिक डिकम्पोजिशन। बोलो बात समझ में आई? बोलो बात समझ में आई? यस और नो जल्दी से बोलो। एरोबिक डिकम्पोजिशन सबको समझ में आया कि नहीं आया?
मैंने कहा एरोबिक डीकंपोजिशन आपका वो डीकंपोजिशन है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को यूज करते हुए ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज करने के लिए यूज करता है। मतलब आप बोल सकते हैं कि ऑर्गेनिक मैटर का जो डीकंपोजिशन हो रहा है वो आपके डिसॉल्व ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो रहा है, वो आपके डिसॉल्व ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हो रहा है। ऐसे डीकंपोजिशन को हम लोग बोलते हैं एरोबिक डीकंपोजिशन। ऐसे डीकंपोजिशन को बोलते हैं हम लोग एरोबिक डीकंपोजिशन। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? यस, हाँ जी, ये सबको क्लियर है। ये बहुत पेचीदा चीजें हैं, ध्यान रखना। कहीं ना कहीं ये सारी चीजें आपने बचपन में पढ़ी हैं बट रिकॉल नहीं हो रही है, इसीलिए मैं बहुत आराम से उसको रिकॉल करवाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर रिकॉल नहीं भी हो रहा है तो फिर से समझ, समझ रहे हैं हम लोग बिल्कुल नए सिरे से, बिल्कुल फिर से समझ रहे हैं हम लोग बिल्कुल नए सिरे से। सही बात है, है ना? इसीलिए बहुत आराम से बता रहा हूं मैं। क्यों आराम से बता रहा हूं? क्योंकि जब हम लोग Waste Water की बात करते हैं, ये सारी की सारी स्टोरी माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ऑर्गेनिक मैटर की होती है। Waste Water Engineering में सारा स्टोरी आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ऑर्गेनिक मैटर ही आपको मिलेगा जब तक आपका Waste Water खत्म नहीं होता है। डिस्पोजल के टाइम पे भी हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ऑर्गेनिक मैटर की ही बात करेंगे, ट्रीटमेंट के टाइम पे भी इन दोनों की ही बात करेंगे। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और जब हम लोग वाटर की क्वालिटी पढ़ेंगे Waste Water की, तो उस टाइम भी इन दोनों की ही स्टोरी होती है सबसे ज्यादा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बात समझ पा रहे हो कि नहीं पा रहे हो? ठीक है, बात समझ रहे हो। अब सुनो जरा आगे, मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला, अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज कर रहा है in presence of dissolved oxygen, इसको बोलते हैं हम लोग एरोबिक, इसको बोलते हैं हम लोग एरोबिक डीकंपोजिशन। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक। अब डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को हम लोग क्या बोल रहे हैं, ऐसा ऑक्सीजन जो आपका प्रेजेंट होगा, ऐसा ऑक्सीजन जो आपका प्रेजेंट होगा। बोलो बात समझ में आ रही है? यही बोला मैंने, यस नो, प्रेजेंट होगा, यस। <clears throat> क्या sir combined form of oxygen को यूज करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ध्यान से सुनो आप मेरे क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, ठीक है सर। इसका मतलब क्या, ये ऐसा आप बोल रहे हैं, बोलना चाह रहे हो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंबाइंड फॉर्म के ऑक्सीजन को यूज करके बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज नहीं कर सकता है? सवाल मैं बोल रहा हूं, तो इसका मतलब क्या sir, micro organism combined form में जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उसको यूज करके बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज नहीं कर सकता है? ऐसा नहीं बोला मैंने। इसको यूज करके, इसको यूज करके, इसको भी यूज करके आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज कर सकता है। बट ये ऑक्सीजन कंबाइंड फॉर्म में है, मतलब किसी और के साथ जुड़ा हुआ है, तो सबसे पहले माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इस कंबाइंड फॉर्म के ऑक्सीजन को किसी भी के साथ भी जुड़ा हुआ है, मान लो किसी भी, किसी के साथ भी जुड़ा हुआ है, तो सबसे पहले तो उसको तोड़ना पड़ेगा इसको।
ठीक है, दूसरे से छीनना पड़ेगा ऑक्सीजन, फिर जाके माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऑक्सीजन मिलेगा, फिर जाके वो बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करेगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है, तो डायरेक्टली प्रेजेंट नहीं है ना ये ऑक्सीजन, आपको इजीली अवेलेबल नहीं है, इजीली अवेलेबल नहीं है, या सुनो, ठीक है। तो इस तरीके से आप बोल सकते हैं कि आपका जो है माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंबाइंड फॉर्म के ऑक्सीजन को यूज कर सकता है, उसके वजह से भी डिकम्पोजिशन हो सकती है। मतलब ऐसे डिकम्पोजिशन को हम लोग एनारोबिक डिकम्पोजिशन बोलते हैं। ऐसे डिकम्पोजिशन को हम लोग क्या बोलते हैं? एनारोबिक डिकम्पोजिशन। जहां पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, जहां पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कंबाइंड फॉर्म के ऑक्सीजन को यूज करना पड़ता है, जहां पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कंबाइंड फॉर्म के ऑक्सीजन को यूज करना पड़ता है और फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपका जो है बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को डीकंपोज करता है, ऐसे, ऐसे प्रोसेस को हम लोग एनारोबिक प्रोसेस या ऐसे डिकम्पोजिशन को हम लोग एनारोबिक डिकम्पोजिशन बोलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? एनारोबिक का मतलब हमने ये भी पढ़ा था कि एनारोबिक का मतलब होता है in the absence of, in the absence of क्या, in the absence of oxygen या एयर। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो आप बोल सकते हैं कि ये जो आपका प्रोसेस है यहाँ पे आपके पास ऑक्सीजन डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है, ये जो आपका प्रोसेस है यहाँ पे आपके पास ऑक्सीजन डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है, तो इस प्रोसेस को हम लोग एनारोबिक प्रोसेस बोलेंगे। अब अगर मैं दोनों प्रोसेस को कम, दोनों प्रोसेस को कंपेयर करूं, इसको बोला था हमने एरोबिक, इसको सहारा हर टर्म में लिखाऊंगा, अभी मैं समझा रहा हूं, ध्यान रखना। इसको बोलेंगे हम लोग एरोबिक, इसको बोला हमने एनारोबिक, इसको बोला हमने एनारोबिक, ठीक है जी, इसको बोला हमने एनारोबिक। ध्यान से सुनो अब इस बात को, अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूं, एनारोबिक और एरोबिक को कंपेयर करूं, एक चीज बताओ कौन सा प्रोसेस जल्दी होगा, एरोबिक जल्दी होगा या एनारोबिक जल्दी होगा? जल्दी से बोलो, एरोबिक जल्दी होगा या एनारोबिक जल्दी होगा? एरोबिक जल्दी होगा या एनारोबिक जल्दी होगा? सबका रिप्लाई आना चाहिए भाई, तभी पता लगेगा समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, बिल्कुल सही बात है, एरोबिक जल्दी होगा। क्यों एरोबिक जल्दी होगा? क्योंकि सर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को इतना ज्यादा मेहनत नहीं करना पड़ रहा है ऑक्सीजन को निकालने के लिए। एरोबिक में जो भी पड़ा हुआ है माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसी को यूज करके फटाफट डिकम्पोजिशन कर रहा है। बट एनारोबिक के केस में सबसे पहले तो उसको ऑक्सीजन को ढूंढना पड़ रहा है, मिल गया उसको ऑक्सीजन गलती से कहीं पर भी, वो किसी और के साथ जुड़ा हुआ है, पहले तो उसको उस पार्टी से तोड़ना है उसको, ठीक है, फिर जाके वो इसके साथ जुड़ेगा, फिर जाके वो दोनों कहीं ना कहीं बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर हमला करेंगे। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? इतने में एरोबिक वाला जो है पूरा सरकार बना के बैठा होगा। बोलो बात समझ में आई?
ठीक है, तो एनारोबिक डिकम्पोजिशन होता है, एनारोबिक डिकम्पोजिशन में टाइम ज्यादा लगता है। टाइम के साथ साथ एनारोबिक डिकम्पोजिशन में माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एनर्जी भी ज्यादा लगती है। कैसे एनर्जी ज्यादा लगेगी? एक चीज बताओ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के पास जो एनर्जी है, सबसे पहला एनर्जी तो उसको क्या करेगा, ऑक्सीजन को तोड़ने के लिए लगाएगा, ठीक है। उसके बाद biodegradable organic matter, organic matter भी ऐसे ही थोड़ी पड़ा हुआ होगा, वो भी कंबाइंड फॉर्म में होगा, किसी न किसी के साथ जुड़ा हुआ है, कार्बन चाहिए उसको सिर्फ, तो कार्बन निकालने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, उसको लड़ना पड़ेगा फिर से, तो दो जगह उसको एनर्जी वेस्ट करना पड़ेगा। तो एनर्जी भी ज्यादा कंजप्शन होगा और टाइम भी ज्यादा कंजप्शन होगा जब हम लोग एनारोबिक डिकम्पोजिशन की बात करते हैं, जिसके वजह से एनारोबिक डिकम्पोजिशन का रेट ऑफ डिकम्पोजिशन लगभग तीन गुना कम निकल के आता है या तीन टाइम कम निकल के आता है as compare to aerobic decomposition. बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? रेट ऑफ डिकम्पोजिशन बोला मैंने, ये ध्यान रखना। क्या ये पूरी कहानी समझ में आई सभी को? क्या ये पूरी कहानी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मैंने बताई, ये पूरी कहानी, ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आया? लिख लो यहां तक, चलिए इसको लिख लूं अब यहां तक, चलिए पहले इसको लिख लेते हैं, ठीक। अब सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं biodegradable, biodegradable organic matter, biodegradable organic matter, biodegradable organic matter क्या होता है? बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर, सबसे पहले बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर वो ऑर्गेनिक मैटर जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म डीकंपोज कर सकता है either in the presence of oxygen और in the absence of oxygen. बोलो सही बात है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में भी कर रहा है ना डीकंपोजिशन, बट टाइम ज्यादा लग रहा है सिर्फ। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? Biodegradable organic matter is that, is that which can be decomposed, which can be decomposed, which can be decomposed by action of, by action of microorganism either in presence, either in presence or absence of oxygen, और absence of oxygen. या तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में या तो ऑक्सीजन के एब्सेंस में बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर क्या करता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर को डिकम्पोज करेगा। कौन करेगा? माइक्रो ऑर्गेनिज्म करेगा। बोलो बात समझ में आ रही है? अगर प्रेजेंस में करता है तो उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं aerobic decomposition. If the decomposition, if the decomposition takes place, if the decomposition takes place in presence, in presence of oxygen, मतलब dissolved oxygen, in presence of dissolved oxygen is termed as aerobic decomposition, is termed as, is termed as aerobic decomposition, is termed as aerobic decomposition। ठीक, अगर मैं एरोबिक डीकंपोजिशन की बात करूं, ध्यान से सुनना आप, एरोबिक डीकंपोजिशन की बात करूं तो इसका जो एंड प्रोडक्ट होता है, मतलब एरोबिक डीकंपोजिशन हो गया अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, इसका जो एंड प्रोडक्ट होता है, एंड प्रोडक्ट उसका जो है होता है वो होता है कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट। ये जो कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट होते हैं ये तीनों स्टेबल होते हैं, ये तीनों स्टेबल होते हैं। तो आप बोल सकते हैं कि एंड प्रोडक्ट ऑफ, आप बोल सकते हैं end product of, end product of aerobic decomposition, aerobic decomposition, aerobic decomposition are, end product of aerobic decomposition are कौन कौन से होते हैं? Carbonate, nitrate and sulphate, and sulphate, ठीक, जो कि आपके स्टेबल होते हैं, ठीक है। Aerobic decomposition of, uh, aero, uh, end product of, end product of aerobic decomposition are stable, are stable, carbo, are stable, that is carbonate, bicarbon, uh, carbonate हो गया आपके पास, नाइट्रेट हो गया, और आपके पास क्या हो गया, ये सल्फेट हो गया। तो आर स्टेबल जो आपके होते हैं कार्बोनेट, नाइट्रेट एंड सल्फेट। बोलो यहाँ तक बात समझ में आई सभी को? बोलो यहाँ तक बात समझ में आई? यस और नो जल्दी से बोलो यार, यस और नो जल्दी से बोलो, यस और नो जल्दी से बोलो। अब, अब ये एरोबिक डीकंपोजिशन को समझने के लिए, अब ये एरोबिक डीकंपोजिशन को समझने के लिए मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहूँगा। इस एरोबिक डीकंपोजिशन को समझने के लिए कुछ चीजें मैं आपको बताना चाहूँगा, ठीक।
ठीक है, अब देखो एरोबिक डीकंपोजिशन, डीकंपोजिशन से आपको जो एंड प्रोडक्ट मिल रहा है वो कौन-कौन से मिल रहा है? कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट। क्या-क्या मिल रहा है आपको? कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट। अब ये कार्बोनेट, नाइट्रेट और सल्फेट किस तरीके से या किस तरीके से कौन-कौन से एक्शन होते हैं तब आपको कार्बोनेट मिलेगा, या किन ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन करके आपको नाइट्रेट मिलेगा, और किन, अ, कार्बन, अ, किन, अ, बोल सकते हैं ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन करके आपको कार्बोनेट मिलेगा। तो इसको समझने के लिए आप लोग कुछ चीजें आपको समझना है, ठीक है, ध्यान रखना, ये सवाल यहाँ से आ जाते हैं। ठीक, इसको समझने के लिए मान लो मेरे पास एक ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक, कौन सा ऑर्गेनिक मैटर है? नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर। मान लो मेरे पास एक नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक, नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर। ध्यान सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ये समझ गए तो चीजें क्लियर और होती जाएगी। ठीक, अगर नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर की अगर मैं बात करूँ तो नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का अगर, अगर एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है, या आप बोल सकते हैं अगर इसकी ऑक्सीडेशन होती है, क्या होती है बेटा इसकी ऑक्सीडेशन होती है या एरोबिक डिकम्पोजिशन इसका होता है, तो ये आपका सबसे पहले फॉर्म करके देगा अमोनिया। क्या फॉर्म करके देगा ये आपको? अमोनिया। ठीक, फर्दर इसका अगर डिकम्पोजिशन होता है या फर्दर इसका ऑक्सीडेशन फिर से होता है, या आप बोल सकते हैं फर्दर इसका अगर एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है, तो वहाँ से आपको मिलता है नाइट्रेट, वहाँ से आपको मिलता है नाइट्रेट। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यहाँ से आपको मिलता है nitrate, nitrite, sorry N two है ना ये, एन ओ टू, यहाँ से आपको मिलता है nitrite. And further, and further, and further, further, further आगे जाके ये आपका कन्वर्ट होता है नाइट्राइट में, नाइट्रेट में, सॉरी, फर्दर आगे जाके ये आपका कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? फर्दर ये आगे जाके आपका कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब ये जो आप देख सकते हैं, अब ये जो आपका नाइट्रेट है, ये नाइट्रेट आपके जो है प्लांट्स जो है कंज्यूम करते हैं। This nitrate is consumed by plants. और प्लांट्स को कौन कंज्यूम करता है? प्लांट्स को एनिमल्स कंज्यूम करते हैं, प्लांट्स को एनिमल्स कंज्यूम करते हैं। और एनिमल्स की जब डेथ हो जाती है या उनका जो एक्सक्रीटा निकलता है, उससे आपके पास क्या चीज आता है? उससे आपके पास आता है नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? प्लांट की जब डेथ हो जाती है या उनका जो एक्सक्रीटा होता है।
उससे आपको नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर मिलता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? एनिमल्स की, सॉरी एनिमल्स की। ठीक, दूसरी बात, नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर प्लांट्स के डेथ होने की वजह से भी आपको मिलता है। तो इस पूरे प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं नाइट्रोजन सर्कल या नाइट्रोजन साइकिल हम लोग इसको बोलते हैं। अब अगर आप ध्यान दो, अगर आप ध्यान दो तो अगर नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर आपका आ रहा है, अगर नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का, अगर आपके पास नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर है और उसका जो है एरोबिक डिकम्पोजिशन अगर हो रहा है तो एंड प्रोडक्ट आपका आप देख सकते हैं नाइट्रेट होगा। एंड प्रोडक्ट जो होगा उसका नाइट्रेट होगा, और नाइट्रेट जो होता है आपका स्टेबल होता है। नाइट्रेट जो होता है आपका स्टेबल होता है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? दूसरी बात, यहाँ पे एक और चीज आप देख सकते हैं, अमोनिया से, अमोनिया से नाइट्रेट में होना और वापस इस तरीके से जो पूरा प्रोसेस है इसको हम लोग नाइट्रिफिकेशन बोलते हैं। इसके बारे में भी हमने बात किया था। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? नाइट्रिफिकेशन। इसको हम लोग बोलते हैं नाइट्रिफिकेशन। सही बात है, अमोनिया से नाइट्रेट में कन्वर्ट होने वाले प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं नाइट्रिफिकेशन। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? यस और नो जल्दी से बोलो यार। क्या ये नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का पूरी कहानी समझ में आई सभी को? ये नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर की पूरी कहानी सबको समझ में आई? यस और नो जल्दी से बोलो। अब ये नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का क्या हुआ? ये ये नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का एरोबिक डिकम्पोजिशन हुआ। क्या हुआ आपका? Aerobic decomposition. Nitrogen organic matter sewage में प्रेजेंट होता है बेटा, बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है। अब यहाँ पे नाइट्रोजन ऑर्गेनिक मैटर क्या है? ऐसे ऑर्गेनिक मैटर जिसमें नाइट्रोजनस कंपाउंड्स होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिक मैटर जिनमें नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। सही बात है। एक्सक्रीटा दिख रहा है ना आपको? एनिमल्स के डेथ और एक्सक्रीटा से आपको नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर मिलते हैं। दूसरा आपको प्लांट के डेथ से मिल रहा है, मतलब प्लांट के सड़ने गलने की वजह से, पत्ती घास पत्ते सड़ने गलने की वजह से भी आपको नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर मिलेगा ना। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो ऐसे कंपाउंड होंगे जिनमें नाइट्रोजन होगा कि नहीं होगा, बस उनकी, उनका इन, उन, उन्हीं ऐसे ऐसे चीजों का ही तो आपको क्या करना है, ऐसे ऐसे चीजों का ही तो आपको डिकम्पोजिशन करना है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और कौन कर, करके देगा आपको डिकम्पोजिशन? कौन करता है ये डिकम्पोजिशन? आपका ऑर्गेनिक मैटर करता है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? हाँ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म करता है। ठीक, ये कहानी क्लियर हुई, ये कहानी क्लियर हुई। तो आपने क्या देखा?
आपने क्या देखा कि आपका जो है ये क्या है, नाइट्रेट। ये नाइट्रेट आपका जो एंड प्रोडक्ट आ रहा है, किसका एंड प्रोडक्ट है ये नाइट्रेट, किसका एंड प्रोडक्ट है? आपके एरोबिक डिकम्पोजिशन का एंड प्रोडक्ट है, आपके एरोबिक डिकम्पोजिशन का एंड प्रोडक्ट है। अब नाइट्रेट कैसे बना? नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर का क्या हुआ, इसका एरोबिक डिकम्पोजिशन हुआ। इसका एरोबिक डिकम्पोजिशन हुआ तो सबसे पहले क्या बना? अमोनिया। अमोनिया के बाद क्या बना? नाइट्राइट। नाइट्राइट के बाद क्या बना? नाइट्रेट। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो यस और नो, जल्दी से बोलो, यस और नो जल्दी से बोलो। ठीक, दूसरी बात, एक और साइकिल देखेंगे अगर हम लोग, एक और साइकिल देखेंगे हम लोग, अब एक और साइकिल देखेंगे हम लोग, क्या साइकिल है देखो जरा, एक और साइकिल है आपके पास सल्फर का। ऐसे एक चीज बताओ, आप देख रहे हो कि एरोबिक डिकम्पोजिशन की वजह से सल्फेट भी आपका डेवलप हो रहा है या सल्फेट भी आपका आ रहा है पानी के अंदर। एरोबिक डिकम्पोजिशन की वजह से सल्फेट भी आपका पानी के आ रहा, अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? या कहीं ना कहीं सल्फेट आपका प्रेजेंट है या सल्फर वाली चीज प्रेजेंट है, तभी तो सल्फेट में कन्वर्ट हो रहा है एरोबिक डिकम्पोजिशन से। एंड प्रोडक्ट आपको जो है सल्फेट मिल रहा है, बिल्कुल सही बात है। तो इसका मतलब जो है सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर भी पानी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसका मतलब जो है सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर भी प्रेजेंट होगा जिसमें सल्फर होगा। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ऐसे ऑर्गेनिक मैटर जिनके अंदर which are containing sulphur, which are containing sulphur. तो अब देखो जरा, आपके पास सल्फर कंटेनिंग ऑर्गेनिक मैटर है, आपके पास सल्फर कंटेनिंग ऑर्गेनिक मैटर है। अगर इसका ऑक्सीडेशन होता है या आप बोल सकते हैं इसका अगर एरोबिक डिकम्पोजिशन होगा तो सबसे पहले ये कन्वर्ट हो जाएगा, सबसे पहले ये कन्वर्ट हो जाएगा सल्फाइड में। किसमें कन्वर्ट होगा ये आपका? सल्फाइड में। उसके बाद ये कन्वर्ट होगा फर्दर सल्फर में, उसके बाद ये कन्वर्ट होगा फर्दर सल्फर में, ठीक है जी। एंड फर्दर फिर से ये कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर? सल्फेट के अंदर, S O four two negative. तो आपने एंड प्रोडक्ट यही देखा था ना सल्फेट, आपने एंड प्रोडक्ट यही देखा था सल्फेट। अब ध्यान से सुनो, ये सल्फेट भी न्यूट्रिएंट्स होता है प्लांट के लिए। This is again consumed by plants because this is nutrients for plants. Further plants is consumed by animals, plants is consumed by animals, और एनिमल्स के डेथ और एनिमल्स के डेथ और उनके एक्सक्रीटा में सल्फेट भी होता है या सल्फर ऑर्गेनिक मैटर भी प्रेजेंट होता है। दूसरी बात, सल्फर, सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर आपके प्लांट्स के डेथ की वजह से भी जो है बनता है। बोलो बात क्लियर है कि नहीं? तो आप देख सकते हैं कि सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर भी आपका इस तरीके से आपका डेवलप होता है, आपका प्रेजेंट होता है।
उसका जो ऑक्सीडेशन होता है वो ऑक्सीडेशन कुछ इस तरीके से होता है। सबसे पहले वो सल्फाइड में कन्वर्ट होगा, उसके बाद वो सल्फर में कन्वर्ट होगा और उसके बाद वो सल्फेट में कन्वर्ट हो रहा है, उसके बाद वो सल्फेट में कन्वर्ट हो रहा है। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो एंड प्रोडक्ट क्या है आपका? सल्फेट है। यहाँ पे किसका सल्फेट है एंड प्रोडक्ट? आपके एरोबिक, एरोबिक डीकम्पोजिशन का। किसका एरोबिक डीकम्पोजिशन हो रहा है? एरोबिक डीकम्पोजिशन हो रहा है आपका सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर का। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अगर सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होगा, उसका एरोबिक डीकम्पोजिशन होगा, तो एंड प्रोडक्ट आपका सल्फेट बनता है। एंड प्रोडक्ट जो आपका सल्फेट होता है, जो आपका स्टेबल नेचर का होता है। बोलो बात क्लियर है? हो गया, ठीक है। अब आपने एक और एंड प्रोडक्ट देखा था, यहीं पे बना इसका गोला भी। अब आपने एक और एंड प्रोडक्ट देखा था कार्बोनेट। क्या देखा था आपने? कार्बोनेट। अब कार्बोनेट कैसे बनता है भाई? कार्बोनेट कैसे बनता है, ध्यान से सुनो आप। कार्बोनेट आपका बनता है कार्बोनेशियस ऑर्गेनिक मैटर से, मतलब ऐसे ऑर्गेनिक मैटर जिनमें कार्बन भी होता है। सही बात है कि नहीं है? Carbonaceous, carbonaceous organic, organic matter. तो जब कार्बोनेशियस ऑर्गेनिक मैटर का क्या होता है बेटा, ऑक्सीडेशन होता है, या आप बोल सकते हैं एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है, तो सबसे पहले वो कन्वर्ट होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड में। सबसे पहले वो कन्वर्ट होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड में। फर्दर जब इसका एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है या ऑक्सीडेशन होता है, they will convert in carbonate, they will convert in carbonate. ये आपका कार्बोनेट हो गया, ये आपका कार्बोनेट हो गया, यही आपका एंड प्रोडक्ट था। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बेटा? ये जो कार्बोनेट होता है, ये carbonate again this is consumed by plants, ये आपके प्लांट्स कंज्यूम करते हैं। प्लांट्स को कौन कंज्यूम करेगा? प्लांट्स को कौन कंज्यूम करेगा? एनिमल्स। एनिमल्स का डेथ हो जाएगी और उनके जो एक्सक्रेटा में आपको क्या मिलेगा? Carbonaceous organic matter. बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? और डायरेक्टली कार्बोनेशियस ऑर्गेनिक मैटर कब मिलेगा? जब आपके पास प्लांट की डेथ हो जाएगी। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? बोलो यार यस और नो, बोलो यार यस और नो। दूसरी बात, एक चीज देख सकते हैं आप लोग, कार्बोनेशियस ऑर्गेनिक मैटर का जो ऑक्सीडेशन हो रहा है, सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड वो रिलीज कर रहा है, सही बात है। अब एक चीज बताओ, एनिमल्स भी कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं? एनिमल्स भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। आपको मालूम है एनिमल्स भी कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं by, by respiration, by respiration. Yes और नो, जल्दी से बोलो, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं? बोलो यस और नो, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं ना? ये भी यहाँ से भी कार्बन डाइऑक्साइड आपको मिलता है, यहाँ से भी आपको कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? तो जब एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है तो एंड प्रोडक्ट क्या आता है आपका? कार्बोनेट आता है। ये कार्बोनेट आपका क्या होता है? स्टेबल होता है। बोलो इज दिस क्लियर और नॉट?
Is this is this clear और नॉट? यस और नो? तो ये आपके पास कार्बन साइकिल, सल्फर वाला, ये हो गया आपका नाइट्रोजन। तो दिस इज ऑल अबाउट, ये पूरा डिस्कशन है आपका एरोबिक डीकंपोजिशन का, ये पूरा डिस्कशन है डिटेल में एरोबिक डीकंपोजिशन का। एरोबिक डीकंपोजिशन क्या होता है, एरोबिक डीकंपोजिशन जो एंड प्रोडक्ट जो आपके आते हैं नाइट्रेट, सल्फेट और कार्बोनेट, वो कैसे या कैसे आपको जो है ये जो चीजें आपकी आती हैं। बोलो बात समझ में आई कि नहीं आई? क्या आपको ये पूरी कहानी जो भी हमने बात करी ये समझ में आई? बोलो यार यस और नो। याद रहेगी ये सब चीजें कि नहीं? एग्जाम में डायरेक्टली ये पूछी जाती है, एग्जाम में डायरेक्टली पूछी जाती है, ठीक है। अगर एरोबिक डिकम्पोजिशन होता है नाइट्रोजनस मैटर का तो बताओ जरा क्या चीज फॉर्म होगा? सही बात है, एंड प्रोडक्ट क्या बनेगा? एंड प्रोडक्ट बनेगा नाइट्रेट, ठीक है। तो ऑप्शन में होगा नाइट्रेट होगा, नाइट्राइट होगा, अमोनिया होगा। एंड प्रोडक्ट पूछेगा तो नाइट्रेट, पहला पूछेगा तो नाइट्राइट, अमोनिया, सही बात है। चलिए तो राइट डाउन दिस, यहां तक इसको लिखिए फिर आगे बढ़ते हैं, यहां तक इसको लिखिए फिर आगे बढ़ते हैं। फिर हम लोग एनारोबिक के बारे में बात करेंगे, ठीक है। एरोबिक डिस्कशन हो गया, अब हम लोग एनारोबिक के बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखिए जरा अगले टाइप का जो प्रोसेस होता है that is your anaerobic decomposition, that is your anaerobic decomposition. अब एनारोबिक डिकम्पोजिशन के बारे में डिटेल में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। ऐसा डिकम्पोजिशन जो आपके एब्सेंस ऑफ एयर में होगा या एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन होगा। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? उसको हम लोग बोलते हैं एनारोबिक डिकम्पोजिशन। और या तो आपका ऑक्सीजन प्रेजेंट हो, वो किसी के साथ बॉन्ड बना के प्रेजेंट हो। बोलो बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अब एनारोबिक डिकम्पोजिशन की अगर मैं बात करूं तो एनारोबिक डिकम्पोजिशन का एंड प्रोडक्ट जो होता है वो होता है आपका acid, alcohol and gases. Anaerobic decomposition का एंड प्रोडक्ट होता है एसिड, अल्कोहल एंड गैसेस, जो आपके हाईली अनस्टेबल होते हैं, ठीक। तो मैंने क्या कहा, if, if decomposition, if decomposition of organic matter, of organic matter takes place, takes place in absence of oxygen, takes place in absence of oxygen, oxygen or in presence of, or in presence of, or in presence of molecular bonded, molecular bonded oxygen, molecular bonded oxygen, it is termed as, it is termed as anaerobic decomposition, anaerobic decomposition, anaerobic decomposition. बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? दूसरी बात, अगर मैं बात करूं एंड प्रोडक्ट की, the end product of, the end product of anaerobic, the end product of anaerobic decomposition, end product of anaerobic decomposition, anaerobic होता है ना, देख लेना spelling, anaerobic decomposition are comparatively unstable, are comparatively unstable, comparatively unstable and क्या होता है इसमें, and include, and include acid, alcohol, acid, alcohol and gases. क्या होता है इसमें, एसिड, अल्कोहल और गैसेस उसमें होता है। बोलो बात क्लियर है कि नहीं है? ठीक। अब एनारोबिक डिकम्पोजिशन को समझने के लिए, अब एनारोबिक डिकम्पोजिशन को समझने के लिए अब देखो जरा, आपके पास जो ऑर्गेनिक मैटर है वो तीनों हम लोग एक साथ ले लेते हैं। मान लो आपके पास नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक, नाइट्रोजनस ऑर्गेनिक मैटर है, आपके पास कार्बोनेशियस, कार्बोनेशियस है ऑर्गेनिक मैटर है, आपके पास सल्फर या सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर है या सल्फरस ऑर्गेनिक मैटर है। इनका जब डीकम्पोजिशन होगा, कैसा डीकम्पोजिशन होगा, anaerobic decomposition, anaerobic decomposition. Anaerobic decomposition होने की वजह से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एसिड्स, अल्कोहल और acid alcohol plus humus plus carbon dioxide. तो एसिड, अल्कोहल और gases, gases like this, humus और कार्बन डाइऑक्साइड कुछ इस टाइप के आपको देखने को मिल जाएगा। बोलो बात क्लियर है कि नहीं? ये इसका एंड प्रोडक्ट होता है जो कि हाईली अनस्टेबल होता है, जो कि हाईली अनस्टेबल होता है। फर्दर इसका अगर फिर से डीकम्पोजिशन हुआ तो फिर आपका बनता है, फिर आपका बनता है, फिर आपका बनता है that is C H four methane, ammonia, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन सल्फाइड मतलब गैसेस, हाइड्रोजन सल्फाइड मतलब gases. These gases, these gases या दीज ऑल, ये जो, जो, जो भी आपके पास ये प्रोडक्ट्स बने, ये सारे के सारे जो होते हैं वो न्यूट्रिएंट्स होते हैं अगेन किसके लिए, प्लांट्स के लिए। और plants again consumed by animals, और आपको मालूम है एनिमल्स की जब डेथ हो जाती है तो ये तीनों अब बनाते हैं, ये डेथ होगी और एक्सक्रेटा, और प्लांट का डेथ हो गया तो ये डायरेक्टली ये तीनों आपके निकलते हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? चीजें वही हैं, अगर एनारोबिक डिकम्पोजिशन होता है तो ये आपका एंड प्रोडक्ट होगा, ये आपका एंड प्रोडक्ट होगा जो कि हाईली अनस्टेबल है, which is not directly consumed by plants. बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? ऐसे ही हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बोलो यार। दूसरी बात, <clears throat> दूसरी बात ध्यान आपको क्या रखना है कि एनारोबिक डीकंपोजिशन में, एनारोबिक डीकंपोजिशन में ऑर्गेनिक मैटर को वो ऑक्सीजन यूज करना पड़ता है जो ऑक्सीजन अवेलेबल इजीली नहीं होता है, जिसके वजह से एनारोबिक डीकंपोजिशन का जो रेट ऑफ डीकंपोजिशन होता है वो काफी कम निकल के आता है। कितना कम निकल के आता है? अगर मैं एरोबिक से कंपेयर करूँ तो लगभग, लगभग तीन गुना कम होता है। या तो आप दूसरे तरीके से बोल सकते हैं कि एरोबिक डीकंपोजिशन का जो रेट होता है वो तीन गुना होता है एनारोबिक डीकंपोजिशन से। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो आप बोल सकते हैं, ये आपको नोट पॉइंट ध्यान में रखना है। क्या नोट पॉइंट ध्यान में रखना है कि rate of, rate of aerobic decomposition, rate of aerobic decomposition is nearly three times of rate of anaerobic decomposition, decomposition. बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस। तो ये आपका पूरा प्रोसेस हो गया किस तरीके से माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके ऑर्गेनिक मैटर्स को क्या करेगा, डीकंपोज करेगा। डीकंपोज करने के बाद कौन-कौन से एंड प्रोडक्ट्स मिलेंगे, एंड प्रोडक्ट्स किस किस तरीके से आपको यहाँ पे आपको डेवलप होते हुए दिखेंगे, ये सारा का सारा बात हमारी डिस्कशन हो चुकी है। तो मतलब बेसिक पैरामीटर जिसकी भी रिक्वायरमेंट आपको अब क्वालिटी के लिए, जिसकी भी रिक्वायरमेंट आपको जो है वेस्ट वाटर को समझने के लिए थी, वो सारी के सारे पैरामीटर्स हम लोग समझ चुके हैं। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? यस और नो? तो बेसिक चीजें, basic parameter of waste water की जो आपकी होती हैं वो सारे पैरामीटर्स हमने सीख लिया। ठीक, चलो rest will discuss in next class.